babusa. वो अट्ठाईस वर्ष का युवक होटल के कमरे में समाधि लगाए बैठा था। शरीर पर सिर्फ अंडरवियर था, आंखें बंद थीं उसकी। समाधि की मुद्रा में अकड़ा सा बैठा था। सिर के बाल पीछे की तरफ करके बांध रखे थे। इंच भर की चुटिया दिख रही थी। बालों की मोटी लट बाईं तरफ वाले गाल पर झूल रही थी। उसका शरीर बलिष्ठ था, ताकतवर था। बाहों और छाती का कटाव ज़बरदस्त अंदाज में झलक रहा था। रंग सांवला था परंतु चेहरा आकर्षक था। शरीर पर जगह जगह जख्मों के निशान थे। कुछ गहरे निशान थे जो कि कभी घातक रहे होंगे। वो शानदार व्यक्तित्व का मालिक था। उसका चेहरा इस वक्त सपाट और भावहीन दिख रहा था। बंद आंखों के पीछे पुतलियां बराबर हरकत करती महसूस हो रही थीं। वो देर से समाधि की इस मुद्रा में बैठा था। सुबह के नौ बज चुके थे। तुम कहाँ हो राजा देव? सरसराती आवाज़ में वो बड़बड़ा उठा था। मैं कब से तुम्हारी तलाश कर रहा हूँ और अब तुम्हारी गंध पा ली है मैंने। ओह, उस तरफ मैं आ रहा हूँ राजा देव। जगमोहन कॉफ़ी का प्याला थामे किचन से बाहर निकला और सीधा Devraj Chauhan के बेडरूम में जा पहुंचा। Devraj Chauhan के बेड पर गहरी नींद में था। एसी की ठंडक कमरे में मौजूद थी। उठो, जगमोहन पास पहुंचकर बोला, कॉफ़ी लो, मैं औरंगाबाद जा रहा हूँ। Devraj Chauhan ने आंखें खोली और उठ बैठा। तुम तो तैयार भी हो गए। Devraj Chauhan उससे कॉफ़ी का प्याला लेते कह उठा। मैंने सोचा औरंगाबाद के लिए अभी निकल जाता हूँ, वक्त क्यों ख़राब करूँ? जगमोहन बोला। Devraj Chauhan ने कॉफ़ी का घूंट लेने के पश्चात कहा, आजम का काम ज़रूर पूरा करना, वो बढ़िया बंदा है, भविष्य में हमारे काम आ सकता है। मैं समझता हूँ, काम के पैसे मत लेना, उस पर उधार रहने देना। इस तरह बातचीत का सिलसिला बना रहेगा। जगमोहन ने सिर हिलाकर कहा, मेरे ख्याल में मैं कल रात तक या परसों तक आ ही जाऊँगा। जो भी हालात हो मुझे फ़ोन पर बता देना। जगमोहन बाहर निकल गया। पाँच सात मिनट बाद कार स्टार्ट होने और जाने की आवाज़ आई। तब तक Devraj Chauhan कॉफ़ी समाप्त कर चुका था। वो बेड से उठा और सिगरेट सुलगाकर ड्राइंग रूम में जा पहुंचा। चेहरे पर किसी भी तरह की सोच नहीं थी। वो सोफे पर बैठने जा रहा था कि एकाएक थम गया। Devraj Chauhan को लगा वहाँ पर कोई है। वो फौरन घूमा। नज़रें हर तरफ घूम गई, परंतु वहाँ कोई नहीं दिखा। Devraj Chauhan के चेहरे पर उलझन के भाव आ गए। उसे ये बात अजीब सी लगी कि उसे यहाँ पर किसी और के होने का एहसास क्यों हुआ, जबकि यहाँ कोई भी नहीं है। वो सोफे पर जा बैठा, कश लिया। निगाह अभी भी हर तरफ घूम रही थी। आधा मिनट ही बीता होगा कि वह तेज़ी से उठा और पीछे की तरफ घूम गया, परंतु पीछे कोई नहीं था। लेकिन उसने स्पष्ट तौर पर सोफे के पीछे किसी के मौजूद होने का एहसास पाया था, जैसे कोई बेहद पास हो। ये क्या हो रहा उसे? Devraj Chauhan के चेहरे पर कोई उलझन दिखी। अगले ही पल चीख कर तीन चार कदम पीछे होता चला गया और उसके होठों से निकला, कौन है? अपने कानों के पास उसने किसी को सांस लेते सुना था, परंतु दिखाई नहीं दे रहा था कोई। राजा देव, एक धीमी सी मर्दानी आवाज़ उसके कानों में पड़ी। Devraj Chauhan स्तब्ध सा रह गया, कुछ कह ना सका। मेरी आवाज़ सुन रहे हो राजा देव? वही धीमी आवाज़ पुनः Devraj Chauhan के कानों में पड़ी। कौन हो तुम? Devraj Chauhan के माथे पर बल दिखने लगे।
babusa हूँ मैं। वही आवाज़ पुनः Devraj Chauhan को सुनाई दी। कौन babusa? मैं आप ही का हिस्सा हूँ राजा देव। आपका ही डीएनए, आपका ही खून, आपकी ही ताकत, सब कुछ आप ही का तो है मेरे में। मेरा तो जन्म ही आपका मुकाबला करने के लिए कराया गया। स्पष्ट आवाज़ Devraj Chauhan ने सुनी। मैं नहीं समझ पाया कि तुम कौन हो और क्या कह रहे हो। Devraj Chauhan सतर्क स्वर में बोला। राजा देव मैं, तुम मुझे राजा देव क्यों कह रहे हो? क्या आप नहीं जानते? सब कुछ भूल चुके हैं? babusa की आवाज़ आई। क्या नहीं जानता? यही कि आप कौन हैं, कहाँ से इस धरती पर आए और तब क्या घटित हुआ था आपके साथ? इस धरती पर वहाँ से आया जहाँ से और लोग आए हैं, इसमें कैसी क्या बात? नहीं राजा देव, आप सब कुछ भूल चुके हैं, आपको कुछ भी याद नहीं। क्या याद नहीं मुझे? ये बहुत लंबी दास्तान है। मैं इस मैं इस तरह आपसे नहीं कह पाऊँगा राजा देव। तो कैसे कहोगे? जब मैं आपके सामने आऊँगा। तो क्या आप सामने नहीं हो? नहीं, अभी मैं आपके सामने नहीं हूँ। मेरे भीतर महापंडित ने जन्म के समय कुछ शक्तियाँ डाल दी थी। उन्हीं शक्तियों के सहारे आपसे बात कर रहा हूँ। महापंडित का कहना था कि राजा देव को ढूँढने में ये शक्तियाँ मेरे काम आएंगी, और उसने सही कहा था। महापंडित सच में ज्ञानी है। अब उन्हीं शक्तियों के दम पर मैं आपसे बात कर पा रहा हूँ। उन शक्तियों ने आपकी गंध को ढूंढ निकाला है। आप मुझे बताएं, आप कहाँ पर रहते हैं राजा देव? क्यों? मैं आपके पास आऊँगा। क्यों? आपसे मिलूँगा, आपको देखूँगा, आपसे बहुत बातें करूँगा और मैं तुम्हें नहीं जानता। आपके लिए मुझे जानने को है ही क्या राजा देव? मैं आपका ही अंश हूँ, आपका ही हिस्सा। मैं तुम्हें नहीं जानता कि तुम कौन हो। मैं babusa. babusa कौन? आप तो सब कुछ ही भूल चुके हैं राजा देव। Devraj Chauhan खामोश रहा, चेहरे पर शक्ति के भाव थे। ढाई सौ साल पहले अंतरिक्ष के एक छोटे से ग्रह के राजा थे आप। babusa की आवाज़ आई। मैं राजा? हाँ राजा देव, तब मैं आपका खास सेवक हुआ करता था। आप मुझ पर पूरा भरोसा करते थे। फिर मैं यहाँ कैसे पहुँच गया? रानी ताशा की वजह से। रानी ताशा? आपकी रानी, आपके ग्रह की सबसे खूबसूरत औरत। याद आई रानी ताशा की? नहीं, रानी ताशा ने आपके साथ धोखा किया और आपको ग्रह के बाहर फेंकवा दिया। ग्रह के बाहर फेंकवा दिया? Devraj Chauhan की आंखें सिकुड़ी। कोई किसी को किसी ग्रह के बाहर कैसे फेंकवा सकता है? फेंकवा सकता है। आपने बुरे लोगों को ग्रह के बाहर फेंक देने का एक रास्ता बनाया हुआ है। रानी ताशा ने आपके खिलाफ षड्यंत्र रचा और आपको ग्रह के बाहर फेंक दिया। तुम्हारी बातें सुनकर मुझे हैरानी हो रही है। तुम्हारी बातें सुनकर मुझे हैरानी हो रही है। परंतु बाद में रानी ताशा अपने किए पर बहुत पछताई। अब वो आपको वापस उसी ग्रह पर ले जाना चाहती है। वो आपको लेने आपके बनाए पोपा यानी अंतरिक्ष यान पर सवार होकर इस धरती पर कभी भी पहुंच सकती है। वो अपने किए पर शर्मिंदा है, आपसे माफ़ी मांगना चाहती है और वापस ले जाएगी आपको। babusa की आवाज़ कानों में पड़ रही थी। तुम्हारी अजीब सी बातें मेरी समझ से बाहर है। राजा देव, मैं आपका विश्वासी सेवक हूँ, मैं आपसे धोखा नहीं कर सकता। जो कहा है सच कहा है। रानी ताशा हर हाल में आपको वापस आप, आपके ग्रह पर ले जाना चाहती है। ये उसकी लंबी योजना है।
बहुत देर से वो ताने बाने बुन रही है। अट्ठाईस साल पहले उसने मेरा जन्म कराया इस धरती पर। इस धरती पर? तुम इसी धरती के हो? हाँ राजा देव, मैं डोबू जाति से संबंध रखता हूँ जो कि बर्फीले पहाड़ों पर बसती है। आपके ग्रह के रानी ताशा के डोबू जाति से रिश्ते हैं। आपका बनाया पोपा यानी अंतरिक्ष यान अक्सर हमारे ग्रह से डोबू जाति के लोगों के पास आता है। रानी ताशा के भेजे लोग उसमें सवार होकर डोबू जाति से मिलने जाते हैं। रानी ताशा को इस धरती के लोगों की सहायता की ज़रूरत पड़ेगी। इसी वजह से रानी ताशा ने डोबू जाति से दोस्ती कर रखी है। डोबू जाति वाले पोपा अंतरिक्ष यान से आने वाले लोगों से प्रभावित है कि वो आसमान से कहाँ से आते हैं। रानी ताशा आपको वापस सुदूर ग्रह पर ले जाना चाहती है और आपके इनकार करने की स्थिति में रानी ताशा ने मेरा जन्म करवाया डोबू जाति में कि मैं वक्त आने पर आपको संभाल सकूँ। 200 सालों से रानी ताशा ने डोबू जाति से सम, डोबू जाति से संबंध बना रखे हैं। महापंडित रानी ताशा की हर संभव सहायता कर रहा है। रानी ताशा का जीवन पूरा हो जाता है तो वह पुनः रानी ताशा का जन्म करवा देता है। रानी ताशा ने धोखेबाजी करके आपको ग्रह से बाहर फेंकवा दिया। इस पर भी महापंडित रानी ताशा का साथ दे रहा है। ये बुरी बात है। मुझे देखिए, मैं आपका सच्चा सेवक हूँ। डोबू जाति से बाहर निकल आया हूँ कि रानी ताशा की कोई ऐसी बात नहीं मानूंगा जो आपके खिलाफ हो। आप खुशी से अपने सुदूर ग्रह पर वापस जाना चाहते हैं तो ठीक, नहीं तो मैं आपके साथ ज़बरदस्ती नहीं होने दूंगा। रानी ताशा की एक न चलने दूंगा। मेरे साथ कोई ज़बरदस्ती नहीं कर सकता, Devraj Chauhan के होंठों से निकल गया। आप ये सोचकर भू, भूल में है राजा देव, babusa के स्वर में गंभीरता थी। रानी ताशा को डोबू जाति के लोगों का सहारा है और उस जाति में खतरनाक से खतरनाक योद्धा भरे पड़े हैं। आप उनका मुकाबला नहीं कर सकते क्योंकि आप में वो आप में अब वो पहले वाली बात नहीं रही। तब आप जैसा योद्धा सुदूर ग्रह पर दूसरा नहीं था। वहाँ के बलशाली लोग राजा बनने के लिए आपको चुनौती दिया करते थे और मैदान में फैसले के दौरान आप उन्हें मार डालते थे आसानी से। परंतु अब आपकी ताकत कम हो चुकी है। डोबू जाति के एक योद्धा का भी आप मुकाबला नहीं कर सकते, फ़ौरन हार जाएंगे। परंतु मैं डोबू जाति का मुकाबला कर सकता हूँ। मेरे होते हुए आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। रानी ताशा ने गहरी साजिश रची है आपके खिलाफ कि आपको वापस सुदूर ग्रह पर ले जा सके। परंतु ये बात मुझे पसंद नहीं आई कि मेरी जानकारी में कोई राजा देव के खिलाफ साजिश रचे। मैं उस धोखेबाज रानी ताशा की एक नहीं चलने दूंगा। उसने बहुत बुरा किया था आपके साथ और वो दोबारा आपको अपना बनाना चाहती। तुम्हारी कोई बात मुझे ठीक से समझ नहीं आ रही, Devraj Chauhan ने गंभीर स्वर में कहा। सब समझ में आ जाएगा राजा देव। आप ये बताइए कि आप रहते कहाँ हैं? babusa की आवाज़ आई। क्यों? ताकि आपके पास आकर मैं बातें कर सकूं, सब कुछ आपको बता। मैं तुम्हें अपने रहने की जगह नहीं बता सकता। क्यों राजा देव? क्योंकि मैं तुम्हारे इरादों से वाकिफ़ नहीं हूँ। राजा देव, मैं babusa हूँ जिस पर आप आंख मूंद कर भरोसा करते हैं करते थे। आप ये कैसे कह सकते हैं कि आपको मुझ पर भरोसा नहीं?
मैं तुम्हें नहीं जानता। मैंने आपको बताया तो है कि आपके गिर्द क्या साजिश चल रही है। रानी तोशा, सॉरी, रानी ताशा पोपा अंतरिक्ष यान पर बैठकर इस धरती पर आ रही है। आप खतरे में पड़ने वाले हैं राजा देव, परंतु मैं आपको बचाऊंगा। मैं, मुझे किसी की ज़रूरत नहीं है। मुझे तुम्हारी बातों का ज़रा भी भरोसा नहीं है। ये कहकर आपने तो दिल तोड़ दिया राजा देव। मैं Devraj Chauhan हूँ, राजा देव नहीं। मेरा कोई ग्रह नहीं है। मैं अपने पूर्व जन्म के बारे में जानकारी रखता हूँ कि पहले मैं कहाँ पर पैदा हुआ था। मैं अपने पूर्व जन्म में कई बार जा चुका हूँ। वहाँ मैं किसी ग्रह का मालिक नहीं था, कोई रानी ताशा नहीं थी, कोई babusa नहीं था। तुम्हारी सब बातें झूठ। आपके पूर्व जन्मों जन्मों की मुझे जानकारी है राजा देव। आपका पहला जन्म उस रहस्यमयी नगरी में हुआ था जब नगरी की मालकिन मिन्नो ने आपकी मिन्नो से आपकी ठन गई थी। बहुत खून खराबा हुआ आप दोनों में। आपके और उसके गुट बन गए, जबकि आपकी शादी मिन्नो की बहन बेला अब नगीना से हुई थी। परंतु मिन्नो से लड़ते आप भी मारे गए और मिन्नो भी मारी गई। इस तरह आपके पहले जन्म का अंत हुआ था, परंतु उस जन्म के आपको आपके और मिन्नो के अधूरे काम करने रह गए थे, जो आप लोगों के हाथों ही संपूर्ण होने हैं। यही कारण है कि वक्त का पहिया आप दोनों को बार बार पूर्व जन्म में खींच ले जाता है। मैंने ठीक कहा ना राजा देव? Devraj Chauhan चुप रहा। पहले जन्म की धरती का वो हिस्सा समय चक्र में फंसकर रहस्यमय बन गया और दुनिया की निगाहों से छुप गया। कोई नहीं जानता कि इस धरती में आपके पहले जन्म की ज़मीन कहाँ पर है, परंतु कुछ शक्तियाँ ऐसी हैं जो आपके और मिन्नों के बार बार वहाँ जाने के लिए रास्ता बना देती हैं। तुम काफ़ी कुछ जानते हो। मैंने अट्ठाईस साल आपके बारे में ही जानने पर लगाए हैं राजा देव। आपका दूसरा जन्म पंजाब के लुधियाना शहर में हुआ और आपकी पत्नी मिन्नो ही बनी। बहुत अच्छा और सुख वाला जीवन आपने बिताया। इस जन्म के बारे में जिक्र करने लायक कुछ नहीं है, परंतु तीसरा जन्म अब चल रहा है। इस जन्म में आप चोर हैं और पहले जन्म वाली बेला यानी नगीना अब आपकी पत्नी है। babusa की आती आवाज़ एक पल के लिए रुकी, उसके बाद फिर सुनाई देने लगी। परंतु मैं जिस वक्त की बात कर रहा हूँ वो बात इन तीन जन्मों से पहले की है। इन तीन जन्मों से पहले आप सुदूर ग्रह के राजा थे। रानी ताशा आपकी पत्नी थी, ग्रह की सबसे खूबसूरत औरत, और आप उससे प्यार करते थे। परंतु उसने किले के सेनापति धोमरा के चक्कर में पड़कर आपसे धोखेबाजी की और आपको ग्रह से बाहर फेंकवा दिया। जब तक आप उसकी धोखेबाजी को समझ पाते तब तक बहुत देर हो चुकी थी। लेकिन उसके बाद रानी ताशा को बहुत दुख और पछतावा हुआ अपनी करनी का। वक्त हाथ से निकल चुका था और आपको वापस नहीं लाया जा सकता था। रानी ताशा ने खुद अपने हाथों से उस किले के सेनापति धोमरा को मार दिया था। रानी ताशा को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि आपको खो देने के बाद क्या करे, परंतु तब महापंडित ने रानी ताशा को बताया कि आप जीवित हैं। अगर वो उसके कहने के मुताबिक इंतज़ार करे तो राजा देव से फिर से उसका सामना हो सकता है। रानी ताशा मान गई और महापंडित के इशारों का इंतज़ार करने लगी। उसका जीवन बार बार पूरा होता रहा और महापंडित उसे पुनः नया जीवन देता रहा। आपकी तरह उसने भी कई जीवन जिए, परंतु हर जीवन में रानी ताशा अकेली ही रही।
किसी मर्द का साथ नहीं लिया। शायद ये उसका पश्चाताप था जो उसने पहले आपके साथ किया था। अब महापंडित ने रानी ताशा को कह रखा है कि राजा देव से मिलने का समय निकट आता आता जा रहा है। रानी ताशा अपनी तैयारियाँ पूरी कर चुकी है। आज से अट्ठाईस वर्ष पहले मेरा जन्म करवा दिया गया। महापंडित ने मेरे में आपके ही अंश डाल दिए। आपकी तरह ही मुझे ताकतवर बनाया गया। ये सब इसलिए किया गया कि जब रानी ताशा आपको लेने आए तो मैं आपको संभाल सकूँ, आप पर कब्जा कर सकूँ। सुदूर ग्रह पर आप सबसे ताकतवर इंसान थे राजा देव, इसी कारण मेरा जन्म कराया गया। Devraj Chauhan लंबे पलों तक चुप रहा, फिर बोला, एक मिनट के लिए मैं मान लूँ कि तुम्हारी बातें सही हैं तो सवाल ये पैदा होता है कि इस भरी दुनिया में रानी ताशा ने मुझे ढूंढा कैसे? यहाँ किसी को ढूंढ पाना? महापंडित ने किया ये काम, babusa की आवाज़ आई। आपकी गंध से आपकी तलाश की, परंतु इस काम में उसे ढाई सौ वर्ष लग गए। यह ग्रह आपके सुदूर ग्रह से बहुत बड़ा है, यहाँ पर ज़्यादा लोग बसते हैं। ऐसे में आपको ढूंढ पाना आसान नहीं था, परंतु महापंडित ने पूरी मेहनत करके आपको ढूंढ निकाला। यह अट्ठाईस वर्ष पहले की बात है। आपको ढूंढ लेने के पश्चात महापंडित ने रानी ताशा के कहने पर मेरा जन्म कराया और मुझे डोबू जाति के पास छोड़ दिया कि मैं यहाँ के हिसाब से पल सकूँ। पोपा मुझे डोबू जाति के पास छोड़ गया था। तब मैं कुछ ही दिन का था और डोबू जाति के बच्चों में रहकर मैं पला बड़ा हुआ। इस दौरान रानी ताशा आपको वापस सुदूर ग्रह पर ले जाने का षड्यंत्र तैयार करती रही और महापंडित आप पर नज़र रखता रहा। कैसे नज़र रखी उसने मुझ पर? महापंडित ने अपनी दो शक्तियाँ आप पर छोड़ रखी हैं। वो आपका सारा हाल महापंडित को बताती रहती हैं। फिर तुम्हें मेरा पता ठिकाना पूछने की क्या ज़रूरत है? उन शक्तियों से मेरा पता पूछ नहीं पूछ सकता। क्यों? वो शक्तियाँ महापंडित के अधिकार में है और मैं डोबू जाति से विद्रोह करके बाहर आ गया हूँ। अब महापंडित से मेरी सीधे सीधे बात नहीं हो सकती। अगर महापंडित चाहे तो वो मुझसे अवश्य बात कर सकता है। babusa की आवाज़ आई। Devraj Chauhan मुस्कुरा पड़ा। इस मुस्कान का क्या मतलब हुआ राजा देव? तुमने अपनी बातों में मुझे उलझा दिया था, परंतु अब मैं फिर वर्तमान स्थिति में आ गया और तुम्हारी कही किसी भी बात का मुझे यकीन नहीं है। तुम जाने क्यों ऐसी बातें करके मुझे फंसाने में लगे? राजा देव, मैं आपका सेवक हूँ। बकवास, तुम, आप मुझे यहाँ का पता बताइए, मैं आपके सामने हाजिर होकर आपको हर बात का यकीन दिलाऊँगा। तुम जो भी हो जाओ यहाँ से, मैं इन बातों में नहीं पढ़ना चाहता। मैं इन बातों में तो इन बातों में तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा राजा देव। पोपा पर सवार होकर रानी ताशा कभी भी इस धरती पर डोबू जाति तक पहुंचेगी और उसके बाद डोबू जाति के योद्धाओं को लेकर आपके पास आएगी। रानी ताशा आपको हर हाल में वापस सुदूर ग्रह ले जाना चाहती है। ऐसे वक्त में मैं ही तो आपके काम आ सकता हूँ। मेरी ताकत का मुकाबला कर पाना उनके लिए कठिन होगा। काफ़ी बुरा वक्त आने वाला है राजा देव, मेरी बात का यकीन कर लीजिए। चले जाओ मेरे बात से। आप मुझे अपना पता क्यों नहीं बता रहे राजा देव? babusa की आवाज़ आई, क्योंकि मैं तुम्हें नहीं जानता, क्योंकि मैं ये नहीं जानता कि तुम मेरे भले के लिए हो या बुरे के लिए, क्योंकि मुझे तुम्हारी कहीं किसी भी बात का भरोसा नहीं। बेहतर होगा चले जाओ यहाँ से। राजा देव, मेरी जानकारी के मुताबिक रानी ताशा का इस ग्रह पर आने का वक्त करीब आ चुका है।
मैं किसी रानी ताशा को नहीं जानता, Devraj Chauhan ने सख्त स्वर में कहा। यही तो समस्या है कि आपको कुछ याद नहीं, परंतु आपको सब याद आ जाएगा राजा देव। वो कब? जब आप रानी ताशा को सामने देखेंगे। महापंडित ने यह बात मुझे तब बताई थी जब सुदूर ग्रह पर आपके अनुरूप में मेरा जन्म कराने जा रहा था। उसने कहा था कि रानी ताशा के चेहरे पर ऐसी शक्तियाँ डाल देगा कि राजा देव जब रानी ताशा का चेहरा देखेंगे तो उन्हें सब कुछ याद आ जाएगा। babusa की आवाज़ सुनाई दी। तो फिर तुम्हें उस वक्त उस वक्त तक का इंतज़ार करना होगा जब मुझे सब कुछ याद आ जाए। तब तक तो बहुत देर हो चुकी होगी राजा देव। आप रानी ताशा को नहीं जानते, वो रूप की जादूगरनी है। उसके रूप में पड़कर आप पहले भी धोखा खा चुके हैं। रानी ताशा आपके सामने पड़ गई तो तब जाने आपका क्या हाल होगा। कहीं आप फिर से उसके रूप भंवर में ना खो जाएं। मैं आपको आगाह करना चाहता हूँ कि मेरी पत्नी नगीना के बारे में जानते हो? Devraj Chauhan बोला। हाँ राजा देव, मैं अपनी पत्नी के अलावा अपना दिल कहीं पर नहीं रखता। इस बात का भी मुझे ज्ञान है। ऐसे में मैं रानी ताशा की तरफ आकर्षित नहीं हो सकता। आप ठीक कहते हैं, परंतु आप रूप की जादूगरनी रानी ताशा को भूल चुके हैं। आपको कुछ भी याद नहीं। रानी ताशा आपके ग्रह की मामूली सी लड़की थी, परंतु आपने उसे देखा तो आप उसके दीवाने हो उठे थे। रानी ताशा के साथ ब्याह करके ही आपने दम लिया था। जब तक वो आपको हासिल नहीं हुई तब तक आपका चैन गुम रहा। उसे पा लेने के बाद भी आप उसके दीवाने रहे और रानी ताशा ने आपकी दीवानगी का फ़ायदा खूब उठाया। किले के कर्मचारी उसकी मुट्ठी में आ चुके थे। कोई खबर आप तक नहीं पहुंचती थी। फिर आप पोपा का निर्माण करने के लिए चले गए। लंबे वक्त तक आप पोपा के निर्माण में लगे रहे और रानी ताशा किले के सेनापति धोमरा के साथ मौजों में लगी रही। किले के लोगों का मुंह रानी ताशा ने बंद कर दिया था तो महापंडित आपको हकीकत बता सकता था, लेकिन वो भी चुप रहा। अच्छा, Devraj Chauhan ने दिलचस्पी भरे स्वर में कहा, तब तुम कहाँ थे? मैं तो आपके साथ ही पोपा यानी अंतरिक्ष यान के निर्माण में लगा हुआ था। babusa को सुनाई देने वाला स्वर शांत था। आप मुझे अपना पता बता दीजिए, मैं मिलकर आपको हर बात का यकीन दिला दूंगा। अगर रानी ताशा इस ग्रह पर आ पहुंची और आपने उसे देख लिया तो मुझे डर है कि आप उसके रूप के दीवाने ना हो जाएं। वो आपको वापस सुदूर ग्रह पर ले जाएगी। और तुम चाहते हो कि मैं वापस ना जाऊं? Devraj Chauhan मुस्कुराया। नहीं राजा देव, मैं ऐसा नहीं चाहता। मुझे तो बहुत खुशी होगी कि आप वापस अपने ग्रह पर चलें और वहाँ की जनता को संभालें। आप जनता को खुश रखते हैं, परंतु मेरा इरादा यह है कि रानी ताशा अपनी खूबसूरती की वजह से सफल ना हो सके। जो भी फैसला हो आप होशो हवास में लें। रानी ताशा अगर ज़बरदस्ती आपको पोपा में बैठाकर वापस ग्रह पर ले जाना चाहेगी तो मैं ये नहीं होने दूंगा। मैं चाहता हूँ आपको सब कुछ याद आ जाए कि रानी ताशा ने आपके साथ क्या किया था। उसके बाद ही आप जो फैसला लेना चाहें लें। मैं हर कदम पर आपके साथ हूँ। babusa आपका सेवक है और हमेशा खास सेवक रहेगा। मुझ पर आप पूरा भरोसा। ओ, अभी मुझे जाना होगा राजा देव, कोई दरवाजे पर है। क्षमा चाहता हूँ पर मुझे जाना होगा। उसके बाद babusa की आवाज़ नहीं आई। Devraj Chauhan इंतज़ार करता रहा उसकी आवाज़ का, परंतु दोबारा कुछ भी सुनाई नहीं दिया। सिर घूम चुका था Devraj Chauhan का उस babusa की बातें सुनकर। वो नज़र नहीं आ रहा था, उसकी आवाज़ सुनाई दे रही थी। वो उसका पता पूछ रहा था, उसके पास आना चाहता था। क्या मालूम वो किस इरादे से उसके करीब आने की कोशिश में। Devraj Chauhan किसी नई मुसीबत के सिर पर लेने के पक्ष में नहीं था। वो उसके पूर्व जन्मों से भी पूर्व जन्म की बात कर रहा था कि वो किसी सुदूर ग्रह का राजा था। रानी ताशा, महापंडित Devraj Chauhan ने आगे सोचना बंद कर दिया। उसे किसी भी बात पर भरोसा नहीं था, ना ही babusa के व्यक्तित्व पर भरोसा था। वो इतना जानता था कि babusa की बातें महज बकवास थी, यकीन करने लायक कुछ भी नहीं था। परंतु कुछ बात तो थी। Devraj Chauhan की सोचों को झटका लगा। वो दिख नहीं रहा था, उसके कथन के मुताबिक वो कहीं और समाधि में था, परंतु वो उसके पास बातें कर रहा था। उसने कहा था कि उसकी गंध ने उसने उसे ढूंढ लिया है। Devraj Chauhan के चेहरे पर उलझन ही उलझन दिखाई देने लगी। रानी ताशा के बारे में सोचा, लेकिन इस बारे में हर तरफ उसे कोहरा ही दिखा। रानी ताशा का नाम उसने कभी सुना ही नहीं था और babusa का कहना था कि वो उसके रूप का दीवाना था। वो सुदूर ग्रह की सबसे खूबसूरत युवती थी। बकवास, वो ऐसी किसी बात को नहीं मानता। babusa बेसिर पैर की बातों में उलझा कर जाने क्या चाहता था। पिछले अट्ठाईस सालों से किसी महापंडित की दो शक्तियाँ उस पर नज़र रखे हुए हैं, ऐसा कभी भी नहीं हो सकता। Devraj Chauhan ने सिर झटक कर इन सोचों से अपने को दूर किया, परंतु सोचे थी कि फिर सिर पर सवार हो गई। रानी ताशा पोपा पर सवार होकर आ रही है। अंतरिक्ष यान को babusa पोपा कहकर बुला रहा था। यह भी कहा कि पोपा उसने बनाया था। पता नहीं क्या क्या कहा उसने। ये सब बातें Devraj Chauhan ने दिमाग से निकाल फेंकने की कोशिश की, परंतु सफल होता नहीं दिखा। रानी ताशा का चेहरा देखते ही उसे अपना वो जन्म, वो वक्त आ, याद आना शुरू हो जाएगा। वो उसे वापस अपने ग्रह पर ले जाना चाहेगी। साथ में डोबू जाति के योद्धा होंगे जो ज़रूरत पड़ने पर उसके साथ ज़ोर ज़बरदस्ती भी कर सकते हैं। बेकार की बातें, ऐसा कुछ भी नहीं है और ना ही होगा। Devraj Chauhan बड़बड़ा उठा। समाधि लगाए वो युवक और कोई नहीं, babusa ही था। एकाएक babusa ने आंखें खोल दी। आंखों में तीव्र चमक मौजूद थी। चेहरे पर चैन के भाव थे। फिर उसने समाधि की मुद्रा को तोड़ा और खड़ा हो गया। तभी पुनः दरवाज़ा थपथपाया गया। अंडरवियर पहने ही वो दरवाजे की तरफ बढ़ा और दरवाज़ा खोला। सामने वेटर खड़ा था। रोज़ यही वेटर babusa को नाश्ता कराता था। दोनों में दोस्ताना भाव पैदा हो चुके थे। तीन महीने से babusa इसी होटल के कमरे में रुका हुआ था। ऐसे में स्टाफ से बढ़िया पहचान हो जाना मामूली बात थी। गुड मॉर्निंग साहब जी, वेटर मुस्कुरा कर बोला। आज आप नाश्ते में लेट हो गए। babusa शांत भाव में मुस्कुराया, फिर बोला, ले आओ। क्या लाऊं आज? अपनी पसंद से रोज़ की तरह का बढ़िया नाश्ता ले आओ, babusa ने कहा। ठीक है साहब जी, लाता हूँ। वेटर से रलाकर चला गया। babusa ने दरवाज़ा बंद किया। चेहरा शांत और सपाट था। आगे बढ़कर एक तरफ रखी कमीज़ और पैंट पहनने लगा। अब उसके चेहरे पर सोचें आ गई थीं। राजा देव, babusa बड़बड़ा उठा, मैं आपको ढूंढ निकालूंगा। आप मुझसे छिप नहीं सकते। महापंडित की दी गई कई शक्तियाँ हैं मेरे पास। मैं सब शक्तियों का इस्तेमाल करूँगा आप तक पहुँचने के लिए। इससे पहले कि रानी ताशा आप पर अपनी खूबसूरती का जाल फेंके और आप मदहोश हो जाएं, मैं आप तक पहुँच जाऊँगा। हिमाचल प्रदेश का सबसे ऊंचा इलाका लाहौल स्पीति।
साल के बारह महीने हर तरफ बर्फ़ ही बर्फ़ पड़ी नज़र आती थी। बर्फ़ से ढकी पहाड़ों की चोटियाँ और पहाड़। बर्फ़ गिरने के सीज़न में तो पेड़ भी बर्फ़ से ढक जाते थे। रास्तों पर भी बर्फ़ ही बर्फ़ देख दिखती थी। यातायात पूरी तरह ठप पड़ जाता था। अन्य शहरों से लाहौल स्पीति का इलाका कट जाता था। यूँ भी लाहौल स्पीति का इलाका पहाड़ों पर बसा होने की वजह से दुनिया से कटा सही रहता था। इसके एक तरफ चीन तिब्बत लगते थे तो दूसरी तरफ जम्मू और कश्मीर का इलाका लगता था। जम्मू कश्मीर का ऐसा इलाका जहाँ कोई बसता कोई नहीं था। वहाँ बर्फ़ और सर्दी इतनी ज़्यादा थी कि किसी के बसने का कोई मतलब नहीं था। मीलों तक जम्मू कश्मीर का वह इलाका वीरानी दिखता था। हर तरफ बर्फ़ की सफ़ेदी नज़र आती थी। जम्मू कश्मीर ही नहीं, लाहौल स्पीति की सीमा वाले इलाके का भी कुछ ऐसा ही हाल रहता था। वहाँ से लाहौल स्पीति की आबादी मीलों दूर थी। अलबत्ता सैलानियों के लिए ट्रैकिंग के लिए वो जगह मशहूर मानी जाती थी। कोई आबादी नहीं, हर तरफ बिछी बर्फ़ की मोटी चादर और पहाड़ों के रास्ते। ट्रैकिंग के लिए वो जगह बेहद सफल थी। इस इलाके में आ जाने का मतलब था दुनिया से अलग हो जाना। आप पर कोई भी मुसीबत आए, कोई सहायता नहीं मिल सकती। मोबाइल काम नहीं करते, वाहन नहीं पहुंच सकते, सिर्फ हेलीकॉप्टर ही पहुंच पहुंच हेलीकॉप्टर की पहुंच यहाँ तक थी। हिमाचल रोडवेज़ की वो नीली और पीली बस जो कि इस वक्त बुरी हालत में लग रही थी, वो सड़क के बीचों बीच मध्यम रफ्तार से आगे बढ़ी जा रही थी। वही वो नाम की ही सड़क थी। सड़क के दोनों तरफ बर्फ़ गिरी हुई थी। बीच में इतनी ही जगह थी कि बस के टायर आ सके। सड़क भी उबड़ खाबड़ और बुरे हाल में थी। रह रहकर खड्डों में बस उछल रही थी। ऐसा सफ़र करना खुद को मुसीबत में डालने जैसा था, परंतु सफ़र भी तो करना था लोगों को। बस कियोमो नाम के कस्बे से टाकलिंग जा टाकलिंग ला की तरफ जा रही थी। टाकलिंग ला जो कि लाहौल स्पीति का सीमा के पास का आखिरी छोटा सा कस्बा था। उसके बाद आबादी खत्म हो जाती थी और कई मील दूर जम्मू कश्मीर की सीमा शुरू हो जाती थी और ये कई मील बिल्कुल वीरान थे। घने जंगल थे जो कि बर्फ़ से घिरे थे। अनजान रास्ते थे कि एक बार जो भटक जाए फिर उसका सीधे रास्ते पर आना असंभव था। कई जगह तो बर्फ़ के ऐसे ऐसे गहरे गड्ढे थे कि ऊपर बर्फ़ की सतह पड़ी रहती, उस पर पाँव रखा तो सीधे गहरे सीधे गहरे गड्ढे में और खेल खत्म। इस तरफ कोई नहीं आता था, यहाँ तक कि स्थानीय लोग भी नहीं आते थे। यहाँ इन्हें एक ही काम पड़ता था, जंगल से लकड़ियाँ लाने का काम कि चूल्हा जला सके, खाना बना सके। इस काम के लिए आठ दस लोग दल बनाकर ही इधर आते थे ताकि उन्हें एक दूसरे का सहारा रहे। टाकलिंग ला कस्बे के लोगों का रोज़गार धान की खेती, सब्जियाँ उगाना और गाय भैंसों का दूध निकाल कर सुबह की बस से क्योमो जाना और वहाँ बेचकर कुछ पैसे कमा लाना। इसी तरह ये सब्जियाँ चावल बेचते थे। ऐसी सर्दी में इनके लिए मांस खाना ज़रूरी हो जाता था तो ये बर्फीले जंगल में जाकर किसी न किसी जानवर का शिकार कर लाते। जैसे तैसे टाकलिंग ला कस्बे के लोग अपना गुजारा कर रहे थे। इस तरह जीने की आदत पड़ चुकी थी इन्हें। मात्र एक हज़ार रुपया भी इनके लिए बड़ी अहमियत रखता था। यहाँ कुछ घर ही पक्के थे, नहीं तो हर तरफ झोपड़ियाँ ही नज़र आती थी। परंतु झोपड़ियाँ बेहद मजबूत और भीतर से गर्म रखने वाली थी। दो तीन चार चार कमरों की वाली झोपड़ियाँ, जिनकी दीवारें तो पहाड़ी पत्थरों की थी और छत पर मजबूती से काम किया हुआ था कि अक्सर पड़ने वाली बर्फ़ और वर्षा उनका कुछ ना बिगाड़ सके।
धरा पंचल हिमाचल रोडवेज की सी नीली पीली बस में क्योमो से टाकलिंग ला के लिए बैठी थी। ढाई घंटे के सफ़र में धरा का बुरा हाल हो गया था। हाल तो उसका चार दिन से बुरा था। चार दिन से पहाड़ी सफ़र बसों पर तय करती वो टाकलिंग ला तक पहुँची थी। सप्ताह भर से वो सफ़र ही कर रही थी। मुंबई से चली थी वो। तीन दिन उसे हिमाचल पहुँचने में लगे। तब वो मात्र छः घंटों के लिए एक होटल के कमरे में सोई थी और अगले दिन सुबह उसने सफ़र शुरू कर दिया था। उसकी मंजिल लाहौल स्पीति का ये कस्बा टाकलिंग ला था। सामान के नाम पर उसके पास नीले रंग का बड़ा सा बैग था, जिसे हाथ में भी पकड़ा जा सकता था और पीठ पर भी लादा जा सकता था। तब उसने राहत की सांस ली जब बस के कंडक्टर को कहते सुना कि टाकलिंग ला आ गया। फिर कुछ देर बाद बस सड़क से उतरकर छोटे से मैदान पर जाकर रुक गई। वहाँ दो दुकानें बनी हुई थी। एक रोटी का ढाबा और चाय मिलने की दुकान थी, दूसरी पान सिगरेट की दुकान थी। ये था टाकलिंग ला का बस अड्डा। वहाँ पर दूसरी कोई बस नहीं थी। इस बस में पच्चीस के करीब स्थानीय सवारी थी। वे सब नीचे उतरे और अपने अपने रास्ते पर बढ़ गए। कुछ ने बस की छत पर लगे कैरियर पर बोरियों में सामान रखा हुआ था। वो लोग अपने सामान को उतारने के लिए बस की छत पर चढ़ने लगे। धरा बैग कंधे पर फंसाए बस से उतरी और ठिठकी सी हर तरफ़ नज़र दौड़ाने के बाद उस दुकान पर जा पहुँची जहाँ रोटी और चाय मिलती थी। वहाँ चालीस वर्ष का एक व्यक्ति मौजूद था। भैया, धरा बोली, यहाँ रहने की जगह और गाइड कहाँ पर मिलेगा? बस्ती में चली जाओ, उसने कहा। किस तरफ़? अभी अभी जिधर जिधर लोग गए हैं उस, इस तरफ़। उसने एक तरफ़ इशारा किया। शुक्रिया। धरा ने कहा और बैग संभाले उसी तरफ़ बढ़ गई। हर तरफ़ बर्फ़ से ढकी चोटियाँ नज़र आ रही थीं। आसपास भी बर्फ़ गिरी हुई थी। मध्यम सी धूप निकली हुई थी। धरा को सर्दी महसूस हो रही थी। जीन्स की पैंट और कमीज़ के ऊपर तीन दिन पहले खरीदा पतला सा काला स्वेटर पहन रखा था, जो कि यहाँ की ठंड को रोकने के लिए नाकाफ़ी था। धरा चौबीस साल की युवती थी। सांवले रंग की खूबसूरत युवती थी। एक निगाह देखने पर महसूस हो जाता था कि उसके जीवन में भरपूर उत्साह है और वो कुछ करने की तमन्ना रखती थी। खूबसूरत वादियों के नज़ारों को देखती धरा बैग को कंधे पर लादे उस पतली सी पगडंडी पर आगे बढ़ी जा रही थी। आगे जाकर ढलान भी आई, सीढ़ियाँ भी आई और चढ़ाई भी आई। पंद्रह मिनट बाद लोगों के रहने वाले मकान झोपड़ियाँ दिखने लगी। पक्के मकान थे, कच्चे मकान थे और बड़ी बड़ी झोपड़ियाँ थीं। सब अलग अलग बने थे। कहीं कहीं पर कुछ झोपड़ियाँ इकट्ठी भी थी। धरा को खेत भी दिखे और वहाँ काम करते लोग भी नज़र आए। तभी एक बहुत बड़ा बादल ज़मीन को छूता चला गया। आसपास कोहरा छा गया। धरा को दिखना भी बंद हो गया तो वो ठिठक गई। बादल रूपी कोहरा छटा तो धरा पुनः आगे बढ़ने लगी। मज़ेदार मौसम था। धरा का दिल खुश हो गया था यहाँ आकर। परंतु वो अपने काम के संबंध में सोच रही थी कि वो हो पाएगा या नहीं, जिसके लिए यहाँ आई है। इतना लंबा सफ़र तय किया। धीरे धीरे धरा टाकलिंग ला की बस्ती में आ पहुँची थी। रास्ते में जो भी स्थानीय व्यक्ति या महिला मिलती, उसे गहरी निगाहों से देखती। किसी भारी व्यक्ति का टाकलिंग ला आना नई बात नहीं थी ट्रैकिंग के ट्रैकिंग के लिए। लोग यहाँ आते रहते थे। गाँव में किसी के घर में पैसे देकर ठहरते। गाँव वालों में से कोई पैसा कमाने की खातिर उनका गाइड बन जाता। इससे अच्छी कमाई हो जाती थी। कई गाँव वालों ने तो ऐसे लोगों के लिए अलग से झोपड़ियाँ बना रखी थी। तभी धरा ने सामने से आते एक आदमी से पूछा, यहाँ रहने के लिए जगह कहाँ मिलेगी?
जगह है, मेरे झोपड़े में एक कमरा खाली है, वो बोला। पचास रुपये रोज़ के देने होंगे। ठीक है, धरा सिर हिलाकर बोली। अकेली हो? हाँ। ट्रैकिंग के लिए तो लोग दो तीन चार के ग्रुप में आते हैं। लाओ बैग मुझे दे दो। धरा उसे बैग देते बोली, मैं ट्रैकिंग के लिए नहीं, घूमने आई हूँ। आओ मेरे साथ। बैग थामे वो धरा से बोला, तुम्हारा नाम क्या है? धरा। दोनों बस्ती की तरफ बढ़ गए। खाना भी खाओगी? हाँ तो उसके पैसे अलग से देने होंगे, सौ रुपये रोज़ के। ठीक है, मैं दूंगी। खाने में मीट भी मिलेगा और रोटी सब्जी भी, जो भी तुम चाहो वो मिल जाएगा। रोटी सब्जी खाऊंगी। मिल जाएगी। मेरा नाम संतराम है और मेरी पत्नी का नाम बीना है। बच्चे भी हैं तीन। यहाँ कब से रह रहे हैं आप? मैं तो पैदा ही यहीं पर हुआ था, संतराम मुस्कुराकर बोला। एकाएक आसमान पर काले बादल उमड़े और तेज़ हवा के साथ बरसात होने लगी। बीच बीच में बादलों की ज़बरदस्त गर्जना भी हो रही थी। कभी कभी तो धरती कांपती लगती, दिल दहल सा जाता। परंतु बरसात शुरू होने से पहले ही धरा संतराम के साथ उसके घर पहुंच गई थी। वह संतराम की बीवी बीना से मिली जो कि चालीस बयालीस साल की थी। तीन बच्चे थे, दो लड़के और एक लड़की, जो कि अठारह साल की थी। झोपड़े में आराम की हर चीज़ मौजूद थी। बरसात होने के साथ ही वातावरण में ठंडक सी बढ़ गई थी। बीना ने धरा को गर्म मसाले वाली चाय बनाकर दी। तब तक मिलने मिलाने की रस्म पूरी हो गई थी। बच्चे पुनः अपने अपने कामों में व्यस्त हो गए थे। धरा ने चाय का घूंट भरा तो बीना बोली, कब तक रुकेंगी आप? कई दिन लग सकते हैं, धरा ने कहा। मुझे आप ना कहें, अपनी छोटी बहन का समझ छोटी बहन समझकर बात करें। बीना जवाब में मुस्कुरा कर रह गई। धरा ने संतराम को देखकर कहा, मुझे यहाँ घूमने के लिए गाइड की ज़रूरत है जो मेरी मनचाही जगह तक मुझे ले जा सके। मैं हूँ, संतराम ने कहा। मैं आपको हर जगह घुमा दूंगा। हर जगह? धरा ने संतराम की आंखों में झांका। हाँ हाँ, मैं यहाँ के सब रास्ते जानता हूँ, यहीं का तो हूँ मैं। कई लोगों के लिए गाइड का काम कर चुका हूँ। एक दिन का दो सौ रुपया लूँगा, सब जगह अच्छी तरह घुमा दूंगा। मैंने सुना है कि यहाँ कहीं डोबू जाती है, धरा बोली। संतराम बुरी तरह चौंका। बीना ने फ़ौरन संतराम को देखा। धरा उन दोनों के चेहरों के भावों को महसूस कर चुकी थी। कौन हो तुम? संतराम ने गंभीर निगाहों से उसे देखा। मैं धरा हूँ, धरा ने मुस्कुराने की चेष्टा की। डोबू के लोगों से तुम्हारा क्या मतलब? यहाँ आने वाले लोग उनके बारे में बात नहीं करते। तुम तो घूमने आई हो। मैं सरकारी नौकर हूँ और पुरातत्व विभाग के ऐसे विभाग से मेरा संबंध है जो हिंदुस्तान में अभी तक बसी पुरानी जनजाति पर रिसर्च करता है, उन्हें तलाश करता है, उनसे संपर्क बनाने की चेष्टा करता है और उसके बाद उन लोगों को किसी तरह अपनी दुनिया में शामिल करने की चेष्टा करता है। तो तुम डोबू जाति के लिए यहाँ आई हो? हाँ, मुझे कुछ ऐसा मिला है कि पता चला कि इस तरफ कहीं डोबू जाति बसती है। मैं इस बारे में यकीन कर लेना चाहती हूँ। जब मुझे यकीन हो जाएगा तो मेरे खबर करने पर मेरे विभाग के और लोग भी यहाँ आ जाएंगे। यूँ समझो कि अभी मैं जांच पड़ताल करने आई हूँ, धरा ने संतराम और बीना को देखते हुए शांत स्वर में कहा। संतराम ने व्याकुलता भरी निगाहों से धरा को देखा। बीना खामोश बैठी रही। धरा चाय का प्याला रखते हुए कह उठी, क्या बात है, आप इतने परेशान क्यों हो गए? तुम्हारा साथ कोई नहीं देगा, संतराम ने गंभीर स्वर में कहा। क्यों? डोबू जाति का नाम हमने भी सुन रखा है, परंतु कोई नहीं जानता कि वो कहाँ है। हम लोग उस तरफ कभी नहीं जाते। किस तरफ? धरा ने फ़ौरन कहा। जिधर डोबू जाति के होने के बारे में सुनने में आता है, वहाँ से कोई जिंदा नहीं लौटता। कोई उधर पहुँच जाए तो।
मैं वहाँ जाना चाहती हूँ। मैं नहीं जानता कि डोबू जाति कहाँ पर रहती है। तुम जानते हो? नहीं जानता, सच में नहीं जानता। तो कौन जानता है? कोई तो यहाँ होगा जो डोबू जाति के बसने की जगह जानता। मुझे कुछ नहीं पता। कहने के साथ ही संतराम उठ खड़ा हुआ। बाहर तेज़ बरसात लगी थी, बादल गरज रहे थे, बिजली चमक रही थी। आप इसे जोगा भाई साहब से मिलवा दो, खामोश बैठी बीना क्या उठी। तुम समझती नहीं, संतराम ने झल्ला कर कहा। जोगाराम भी उधर नहीं जाएगा। आप ही ने तो बताया था कि दो तीन साल पहले कुछ लोगों को लेकर जोगा भाई साहब उस तरफ गए। जोगाराम उन्हें दूर से ही रास्ता बताकर वापस आ गया था, परंतु वो लोग कभी वापस नहीं लौटे। जोगाराम जानता है कि उधर जाने में कितना खतरा है, वो वो नहीं जाएगा उधर। जोगाराम है कौन? धरा ने पूछा। जोगा भाई साहब इसी बस्ती के हैं और वो डोबू जाति के बारे में काफ़ी कुछ जानते हैं, परंतु इस बारे में किसी से बात भी नहीं करते। उनके अलावा शायद ही कोई हो जो डोबू जाति के रहने की जगह जानता हो। जोगा भाई साहब वहाँ तक का रास्ता जानते हैं, पर मुझे भी लगता है कि वो तुम्हारी बात मानेंगे नहीं, बीना ने कहा। मुझे जोगाराम से मिलवा दो, मैं उससे बात करूँगी, धरा ने दृढ़ता भरे स्वर में कहा। इसे जोगा भाई साहब के घर ले चलो, बाहर से ही घर दिखा देना, बीना ने संतराम से कहा। बरसात रुकने दो, संतराम ने गंभीर स्वर में कहा। बीना ने धरा को देखकर कहा, खाओगी क्या? तुम्हारे आने तक मैं खाना तैयार कर लूँगी। जो तुम लोग खाते हो, मीट मांस के अलावा मैं सब खा लूँगी, धरा ने कहा और जेब से दो सौ दो पाँच सौ के नोट निकाल कर बीना को थमाते कहा, ये हज़ार रखो, अभी मैं यहीं रहूँगी, हिसाब बाद में कर लेंगे। आधे घंटे में बरसात रुक गई थी। काले बादल आसमान से छट गए थे। मौसम साफ हो गया था। अब सफ़ेद बादल आसमान में तैरते दिखाई दे रहे थे और कुछ दूर बर्फ से ढके पहाड़ चांदी की तरह नजर आ रहे थे। ठंडी हवा चल रही थी। बरसात के पानी का कहीं भी नामो निशान नहीं था। यह कस्बा पहाड़ पर बसा था और पानी हाथों हाथ ही नीचे की तरफ बह गया था। ज़मीन अवश्य गीली नज़र आ रही थी। दोपहर के दो बज चुके थे। बीना धरा के साथ घर से निकली और पहाड़ की पगडंडियाँ तय करती आगे बढ़ गई। धरा की आंखें मौसम का नज़ारा कर रही थीं। यहाँ रहना कितना अच्छा लगता होगा, धरा बोली। बहुत मुसीबतें हैं, पहाड़ पर जीवन बिताना बहुत कठिन है, बीना बोली। खाने पीने का सारा सामान तो नीचे से ही आता है, ऊपर से मौसम की मार, बर्फ़ पड़नी शुरू हो जाए तो और भी बुरा हाल हो जाता है। कई बार तो भूखे प्यासे रहकर वक्त निकालना पड़ता है। सड़कें बंद हो जाती हैं, कोई पहाड़ गिर जाए तो और भी बड़ी मुसीबत। दो चार दिन के लिए यहाँ रहना बहुत अच्छा लगता है। जीवन काटना हो तो सब बहुत ही बुरा है। बीमार होने पर दवा नहीं मिलती, हाथ पांव टूट जाए तो कियों में दौड़ना पड़ जाता है, जबकि कमाई का यहाँ खास कोई साधन नहीं है। तुम जैसे लोग बस्ती में आ जाते हैं तो कुछ कमाई हो जाती है, आड़े वक्त के लिए पैसा रख लेते हैं। बच्चों को पढ़ाना हो तो स्कूल नहीं। और जोगाराम के बारे में बताओ, धरा क्या उठी। क्या बताऊँ, भला चंगा इंसान है। परिवार है उसका? हाँ, पत्नी है, तीन बच्चे हैं। दो बच्चे तो यहाँ से दूर कहीं स्कूल में पढ़ते हैं, वहीं रहते हैं। जोगाराम के बाप के पास पैसा होता था, मुझे तो लगता है कि वही पैसा बैठा खा रहा है, बीना ने बताया। कुछ काम तो करता होगा? जो काम मिल जाता है यहाँ के लोग कर लेते हैं, पर यहाँ तो बहुत कम काम ही होते हैं जिससे दो पैसे मिले। पाँच मिनट में ही बीना एक जगह रुकती बोली, वो रहा जोगाराम का घर। उसने एक तरफ इशारा किया। धरा ने उधर देखा, पहाड़ी पत्थरों का बना मकान दिखा। दो तीन कमरे पक्के थे और साथ लगी झोपड़ियों से भी कमरे डाल रखे थे।
उसके आसपास भरपूर खुली जगह थी। वो जगह कहीं पर ऊंची थी तो कहीं ढाल के रूप में। उधर कई पेड़ खड़े नजर आ रहे थे। धरा को वहाँ एक आदमी कुछ काम में व्यस्त दिखा। वो जोगा भाई सभी दिख रहे हैं शायद, बीना ने कहा। तुम बात कर लो फिर आ जाना, तब तक खाना बन चुका होगा। कहने के साथ ही बीना पलटी और वापसी की तरफ बढ़ गई। धरा उसी मकान की तरफ बढ़ गई। पास पहुंची तो उस आदमी को स्पष्ट देखा। वो पचपन साठ साल का रहा होगा। सिर के ज़्यादातर बालों में सफ़ेदी थी, कुछ दाढ़ी बड़ी हुई थी। कद छः फुट का रहा होगा। शरीर पर गर्म कमीज़ पजामा और ऊपर जैकेट पहन रखी थी। वो गठे शरीर का मालिक लग रहा था, सख्त और मजबूत आदमी। रंग कुछ सांवला था पर चेहरे पर लाली थी। एक निगाह में ही वो पहाड़ी आदमी लगता था। धरा गेट के रास्ते से रास्ते से भीतर प्रवेश कर गई। वो मोटे तने से कुल्हाड़ी से छोटी छोटी लकड़ियाँ काट रहा था कि धरा को देखकर ठिठक गया। नमस्कार। पास पहुंचती धरा हाथ जोड़ते मुस्कुरा कर कह उठी। वो मुस्कुराया जिससे उसके चेहरे पर उम्र की लकीरें झलक उठी। लगता है यहाँ आज ही पहुंची हो, उसने कुल्हाड़ी एक तरफ रख दी। दो घंटे पहले संतराम के यहाँ ठहरी हूँ, उसने बताया। आप यहाँ के सबसे बढ़िया गाइड हैं। गाइड? वो बोला। बस रास्तों की जानकारी है। संतराम की पत्नी ने भी कहा कि जोगा भाई साहब से बढ़िया गाइड यहाँ पर कोई नहीं। आजकल तो सभी गाइड बनते जा रहे हैं। जोगाराम पुनः मुस्कुराया। तुम ट्रैकिंग के लिए आई हो? तभी भीतर से औरत की आवाज़ आई और वह दरवाजे पर दिखी। चाय तैयार हो गई है। साथ ही औरत की निगाह धरा पर टिकी। इस मेहमान के लिए भी चाय? हाँ हाँ, आप भीतर तो आओ, कहकर वो भीतर चली गई। जोगाराम ने धरा से कहा, भीतर आ जाओ, चाय पी लेना। आज मौसम में कुछ ठंडक है, वरना इस मौसम को तो यहाँ की गर्मियाँ कहते हैं। पंद्रह मिनट में ही धरा जोगाराम की पत्नी के साथ घुल मिल गई थी। उसका नाम सुनीता था। उनकी बातों के दौरान जोगाराम के बोलने की गुंजाइश नहीं थी। ऐसे में जोगाराम उठकर बाहर निकल गया था। सुनीता ने उसे अपना सारा घर दिखाया तो जोगाराम का चौदह साल का बेटा सुनील एक कमरे में लकड़ियों से कुछ बनाता दिखा। धरा ने उससे भी बात की। सुनीता ने बताया कि उसका पास और बेटी क्योमे के पास क्योटो नाम की जगह में अपनी मासी के पास रहकर पढ़ते हैं और उनको पढ़ाने का खर्चा हम देते हैं। उनकी स्कूल की पढ़ाई समाप्त हो गई और वे दोनों काजा, जगह का नाम, जाकर कॉलेज में पढ़ना चाहते हैं, परंतु पास में पैसा न होने की वजह से उन्हें आगे नहीं पढ़ा पा रहे और उन्हें इतनी पढ़ाई के दम पर ही कोई अच्छी नौकरी कर लेने को कहा है। कॉलेज में पढ़ने के लिए कितना खर्चा होगा दोनों का? धरा ने पूछा। कम से कम दस लाख, ढाई ढाई लाख तो कॉलेज में एडमिशन के लिए लग जाएंगे। इंजीनियरिंग कॉलेज है वो। उसके बाद उनकी दो दो साल की फ़ीस मिलाकर दस लाख तो लगेंगे। हमारे पास जितना पैसा था हमने वो सब बच्चों की पढ़ाई पर लगा दिया। चाहते हुए भी हम उन्हें और नहीं पढ़ा सकते। धरा को पता चला कि बेटा और बेटी दोनों जुड़वा हैं। उसके बाद धरा बाहर चली गई। जोगाराम पेड़ के तने से कुल्हाड़ी से छोटी छोटी लकड़ियां निकाल रहा था। ये लकड़ियां चूल्हा जलाने के लिए? धरा ने पास पहुंचकर बोला। हाँ। जोगाराम ने मुस्कुराकर धरा को देखा। छोटे छोटे टुकड़े करके पीछे झोपड़ी के कमरे में रख देंगे कि गीले ना हो। उसके बाद ये चूल्हे में काम आती रहेंगी। आपके घर आकर मुझे बहुत अच्छा लगा, जोगाराम मुस्कुराया। मुझे आप जैसे गाइड की ज़रूरत है। धरा मतलब की बात पर आती बोली। ट्रैकिंग का सारा सामान लाई हो? साथ में और कितने लोग हैं? जोगाराम ने पूछा।
मैं ट्रैकिंग के लिए नहीं, घूमने आई हूँ। धरा की नज़र जोगाराम के चेहरे पर थी। कहाँ कहाँ घूमना चाहती हो? हर उस जगह जो घूमने के काबिल हो। घुमा दूंगा। जब भी चलना हो बता देना। कितने लोग हो तुम सब? सिर्फ मैं मैं अकेली हूँ। जोगाराम की निगाह धरा पर जा टिकी। हैरानी है कि इतनी दूर अकेली आई हो। बता देना जब भी घूमने निकलना हो, बर्फ़ के पहाड़ों पर जाना है। धरा चुपचाप खड़ी रही, फिर बेहद शांत स्वर में बोली, डोबू जाति के यहाँ जाना है। जोगाराम के जिस्म में हल्का सा कंपन उभरा, फिर थम गया। नजरें धरा पर थी। उन्हें करीब से देखना चाहती हूँ, उन्हें समझना चाहती, ये कौन सी जाति है? जोगाराम के चेहरे पर अब किसी तरह का भाव नहीं था। डोबू जाति प्राचीन जातियों में से बची जातियों में से एक जाति है और मेरी जानकारी के मुताबिक डोबू जाति की तरफ जाने का रास्ता यहाँ से इसी तरफ से जाता है। धरा उसे देखती बोली, मैंने तो इस बारे में कभी नहीं सुना। जोगाराम ने भावहीन स्वर में कहा। धरा कुछ पल उसे देखते रहे, फिर मुस्कुराकर बोली, मैंने अच्छी तरह सुन रखा है जोगाराम जी, आपने भी ज़रूर सुना होगा। मुझे जानकारी नहीं है इस बारे में। जोगाराम ने कुल्हाड़ी को तने के ऊपर रखा और कमरे की तरफ जाने को हुआ। डोबू जाति तक मुझे पहुंचाने के लिए अगर आप तैयार हो जाते हो तो पच्चीस हज़ार रुपये दूंगी, धरा बोली। इतना पैसा कमाकर मुझे बहुत खुशी होती, पर मैं अभी तक नहीं समझ पाया कि तुम कहाँ जाना चाहती हो, किसकी बात कर रही हो। मैं तो समझा था कि तुम यहाँ बर्फ़ और यहाँ की वीरानी जगह जगहों का मज़ा लेने आई हो, एडवेंचर शौकीन हो, परंतु तुम तो जाने किसकी बात कर रही हो। कहकर वो कमरे की तरफ बढ़ गया। धरा वहीं खड़ी उसे देखती रही। जोगाराम कमरे के खुले दरवाजे से भीतर जा चुका था। धरा चंद पल वहीं रुकी रही, फिर चल पड़ी। वो समझ रही थी कि जोगाराम डोबू जाति के बारे में बात भी नहीं करना चाहता, उसकी मौजूदगी को भी मानना नहीं चाहता। उसके सामने अनजान बन रहा है तो ये तो उसे डोबू जाति तक ले जाने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं होगा। मुंबई से चलते वक्त उसने सोचा भी नहीं था कि यहाँ पर उसे इस तरह की समस्या का सामना करना पड़ेगा। धरा ने मन ही मन तय किया कि वह कोई दूसरा आदमी यानी गाइड तलाश करेगी, संतराम से इस बारे में बात करेगी। धरा संतराम के झोपड़े पर पहुंची तो बीना ने खाना तैयार कर रखा था। धरा को भूख लगी थी। सुबह नाश्ते में भी क्योमो से चलते वक्त कुछ खास नहीं खाया था। तब संतराम घर पर नहीं था। धरा ने खाना खाया, तब तक संतराम भी आ गया। खाने से फारिग हुई तो संतराम ने ही बात शुरू की। जोगाराम से बात हुई? वो तो इस बात को ही मानने को तैयार नहीं कि कहीं डोबू जाती है, धरा बोली। संतराम के चेहरे पर गंभीरता आ गई। तो मैं पहले ही कहा था कि उधर कोई नहीं जाएगा, बीना बोली। क्यों? बीना की निगाह संतराम की तरफ उठी। संतराम खामोश रहा। मैं इस काम के लिए पच्चीस हज़ार रुपया देने को तैयार हूँ, धरा ने कहा। मुझे कुछ मत कहो, संतराम ने गंभीर स्वर में कहा। मैं डोबू जाति की तरफ का रास्ता नहीं जानता। मैंने उस बारे में सिर्फ किस्से कहानियाँ ही सुनी। इतना ही जानता हूँ कि वह जगह खतरनाक है, रहस्यमय है। उस तरफ जो भी चला जाता है वो कभी भी ज़िंदा वापस नहीं लौटता। कभी बस्ती के छः सात युवक डोबू जाति को देखने गए थे, परंतु वो कभी भी वापस नहीं लौटे। मैं इस बारे में ज़्यादा कुछ नहीं जानता। आकाश में अजीब सी बिजली चमकती देखी है अपने जीवन में। ऐसा लगता था जैसे कोई चीज़ नीचे उतरती हो, परंतु नज़र कुछ नहीं आया था। ये सब डोबू जाति के ठिकाने की तरफ होते देखा था। गांव के बुज़ुर्ग बताते थे कि उस दिशा की तरफ डोबू जाति बसती है, परंतु कुछ नहीं पता, सब सुनी सुनाई बातें हैं। लेकिन जोगाराम इस बारे में बहुत कुछ जानता है। सिर्फ वहू वही डोबू जाति के बारे में सही सही जानकारी रखता है।
एक बार वो लोग कुछ लोगों को लेकर उधर गया था। सुना था कि उसे बहुत बड़ी रकम दी गई थी। कुछ दिनों बाद जोगाराम तो लौट आया, परंतु उसके साथ जाने वालों में से कोई ना लौटा। उनका क्या हुआ कुछ पता नहीं। तब जोगाराम भी डरा डरा सा रहता था। दो महीने तो घर से नहीं निकला, फिर काजा चला गया और सेबों के बाग में काम करने लगा। इससे पहले जब जोगाराम पच्चीस साल का रहा होगा, वो डोबू जाति, डोबू बस्ती की तरफ गया था। ये बात मुझे इसलिए पता है कि तब मैं और जोगाराम दोस्त होते थे। वो मेरे को बता के गया था। तब पच्चीस दिन बाद लौटा, एकदम कमज़ोर हो गया था। उसने बताया कि भूखा रहना पड़ा कई दिन, खाने को कुछ नहीं मिला। कई दिन पहाड़ की खो में छिपकर बिताए, पर डोबू बस्ती के बारे में पूछने पर भी उसने कुछ नहीं बताया था। यही कहा कि बेकार में चला गया, अब कभी उधर नहीं जाएगा। लेकिन दूसरी बार वो गया, तुमने बताया। हाँ, दो साल पहले ही कुछ लोगों को लेकर गया था। बहुत ज़्यादा पैसा मिला होगा तभी तो। ये बात तो मानने में भी नहीं आती कि इस बस्ती में सिर्फ जोगाराम ही है जो डोबू जाति तक पहुंचने का रास्ता जानता है। और लोग भी तो होंगे जो औरों के बारे में मैं नहीं जानता। कोई उस तरफ गया भी है तो मुझे पता नहीं। जोगाराम के बारे में तो इसलिए पता है कि उससे कभी कभार दोस्तों की तरह बात हो जाती है, परंतु डोबू जाति के बारे में वो मेरे से भी ज़्यादा बात नहीं करता। संतराम के चेहरे पर नजरें टिकाए धरा के उठी। डोबू जाति के लोग कभी इधर आते हैं? कभी नहीं। मैंने तो अपने जीवन में उन्हें देखा नहीं, सुना भी नहीं कि डोबू जाति के लोगों को किसी ने देखा है। सिर्फ डोबू जाति का नाम ही सुना जाता है और कभी कभार कोई यूं ही बात छेड़ बैठता है बस। अगर मैंने वहाँ तक जाना हो तो कैसे जाऊँ? मेरे पास तो एक रास्ता था जोगाराम, उससे तुम मिला ही हो। दूसरा कोई रास्ता मैं नहीं जानता। तुम पता करो। कोई फ़ायदा नहीं होगा, संतराम ने गंभीर स्वर में कहा। डोबू जाति के बारे में कोई बात भी नहीं करेगा। मेरे ख्याल में तो तुम्हें वापस चले जाना चाहिए। डोबू जाति तक शायद तुम कभी ना पहुंच पाओ। क्यों दिल तोड़ते बेचारे का, बीना कह उठी। भगवान ने चाहा तो कोई रास्ता निकल ही आएगा। अगले दो दिनों तक धरा टाकलिंग ला की पहाड़ी बस्ती में घूमती रही और लोगों से मिलती रही। डोबू जाति तक जाने के लिए किसी गाइड को पूछती रही, परंतु कोई फ़ायदा नहीं हुआ। लोगों ने उसकी बात में दिलचस्पी ही नहीं ली। ऐसा कोई सामने नहीं आया जो डोबू जाति तक उसे ले जाने को कहे। एक तो अलग अलग लोगों ने उसके सामने जोगाराम का नाम अवश्य लिया कि शायद जोगाराम डोबू जाति का रास्ता जानता है। दूसरे दिन की रात को सोते समय धरा सोच रही थी कि जोगाराम के बिना उसका काम नहीं चलेगा। जोगाराम को किसी तरह रास्ते पर लाना होगा। इसी उधेड़बुन में लगी धरा की आंख लग गई। अगले दिन सुबह जल्दी उठ गई। बीना को बताया कि किसी काम से कियोमो जा रही है, शाम की बस से लौट आएगी। बीना ने नाश्ता बना दिया। जल्दी जल्दी धरा ने नाश्ता किया और बस अड्डे आकर कियोमो जाने वाली बस ले ली। कियोमो आने के पीछे उसका मतलब यही था कि मुंबई फ़ोन कर सके। टाकलिक ला या उसके आसपास कहीं भी फ़ोन का फ़ोन करने का इंतज़ाम नहीं था और वह मोबाइल काम नहीं करते थे। ढाई घंटे में वो कियोमो पहुंच गई और वहाँ से मुंबई एसटीडी कॉल की। उसने चक्रवर्ती साहब से बात करनी थी। उधर से चक्रवर्ती साहब ने ही बात की। उसके मोबाइल पर ही फ़ोन किया था धरा ने। हेलो, चक्रवर्ती की आवाज़ कानों में पड़ी। चक्रवर्ती साहब, मैं धरा, धरा पंचल। पहचान लिया। तुम टाकलिंग ला पहुंच गई क्या? कई दिन से तुम्हारा फ़ोन नहीं आया। मैं चिंता में था कि टाकलिंग ला में फ़ोन का कोई इंतज़ाम नहीं है। ढाई घंटे का सफ़र तय करके मुझे कियोमो आना पड़ा फ़ोन करने के लिए। डोबू जाति के बारे में कुछ पता चला?
वो कागज़ सही थे। डोबू जाति टाकलिंग ला के आगे कहीं है, परंतु यहाँ के लोग डोबू जाति से दूर रहना पसंद करते हैं। डोबू जाति से इन लोगों का कोई वास्ता नहीं है। मुझे अभी तक एक ही आदमी मिला है जो डोबू जाति तक गया है या वहाँ का रास्ता जानता है, परंतु मेरे सामने वो इस बात से इनकार करता है, वो वहाँ जाने को तैयार नहीं। क्या नाम है उसका? उधर से चक्रवर्ती साहब ने पूछा। जोगाराम। उसे पैसे का लालच दो कि तुम्हें वहाँ तक ले जाए। पच्चीस हज़ार कहा था, परंतु उसने परवाह नहीं की। पचास हज़ार कहो, लाख कहो, मुझे नहीं लगता कि वो इस तरह मानेगा। तो उसका बेटा बेटी क्योमो में पढ़ रहे हैं और अब काजा के इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं, परंतु उसके पास पैसा नहीं है कि बच्चों को आगे पढ़ा सके। इसमें दस लाख का खर्चा है। दस लाख? धरा रिसीवर थामे खामोश रही। तुम दो घंटे बाद फ़ोन करना, मैं विभाग के अकाउंटेंट से पता करता हूँ कि हमें कितना पैसा, इतना पैसा मिल सकता है या नहीं। ठीक है, धरा ने कहा और रिसीवर रख दिया। पैसे देकर दुकान से बाहर आ गई। दो घंटे तक धरा घूमती रही क्योमो की सड़कों पर। छोटा सा पहाड़ी इलाका था, आसपास दिखती बर्फ़ की चोटियाँ चमक रही थीं। वातावरण में ठंडक थी। छोटे से बाजार की एक दुकान में बैठकर समोसे खाए और चाय पी। दो घंटे बाद चक्रवर्ती साहब को फ़ोन किया। तुम्हें दस लाख मिल जाएगा धरा, परंतु काम भी होना चाहिए। डोबू जाति के बारे में हमें पूरी जानकारी चाहिए, उनसे संपर्क बन जाना चाहिए। इस जाति को हम सामान्य लोगों में शामिल कर पाए तो ये बहुत बढ़िया काम होगा हमारे विभाग का। चक्रवर्ती साहब, मैं कोशिश कर रही हूँ, आगे क्या होता है ये तो वक्त ही बताएगा। प्रकाश को तुम्हारे पास भेज दूँ? अभी नहीं, प्रकाश की जब ज़रूरत पड़ेगी बता दूँगी। पैसा कब मिलेगा मुझे? धरा ने पूछा। जब मर्ज़ी ले लो, वहाँ अकाउंट खुलवा लो, मैं ट्रांसफ़र कर देता हूँ। इस वक्त तो दोपहर हो रही है, बैंक बंद हो रहे होंगे। मैं पता करती हूँ, उसके बाद फ़ोन करूँगी। अब तो जोगाराम तुम्हें डोबू जाति तक ले जाने को मान जाएगा, दस लाख रुपया कम नहीं होता। पता नहीं, बात करने पर भी, बात करने पर ही पता चलेगा कि वो मानता है कि नहीं। उस रात धरा क्योमो में ही रही, बैंक में अकाउंट खुलवा लिया था। चक्रवर्ती साहब ने दस लाख रुपया अगले दिन ट्रांसफ़र करना था, जो कि अगले दिन हो गया। धरा वापस टाकलिंग ला अगले दिन दोपहर को पहुंची। बादल छाए हुए थे, हल्की हल्की बौछारें पड़ रही थी। बीना उसे देखते ही कह उठी, शुक्र है तुम आ गई, मैं रात भर तुम्हारा इंतज़ार करती रही, कल क्यों नहीं पहुंची? काम की वजह से क्योमो में ही रुकना पड़ा। धरा ने मुस्कुरा कर कहा, कुछ खाने को है? सब तैयार है, रोटियां उतार देती हूँ। धरा ने आराम से खाना खाया। संतराम दूसरे कमरे में अपने बेटे के साथ लकड़ी का कोई ढांचा ठोक रहा था। धरा उससे मिल आई थी। वो बीना से बोली, मैं जोगाराम के घर जा रही हूँ। कोई मिला नहीं डोबू जाति की तरफ जाने वाला? नहीं। धरा बाहर निकली और पाँच सात मिनट पगडंडी पर पैदल चलकर जोगाराम के घर पर पहुंच गई। आज भी जोगाराम कुल्हाड़ी से वहां पड़े तने से छोटी छोटी लकड़ियां काट रहा था, परंतु अब वो तना थोड़ा सा रह गया था। हल्की हल्की बूंदाबांदी अभी भी हो रही थी। उसने धरा को देखा और फिर अपने काम पर लग गया। नमस्कार, पास पहुंचकर धरा ने मुस्कुराकर कहा। जोगाराम ने धरा को देखा और सिर हिला दिया। जब से आपसे डोबू जाति की बात की आप मेरे से उखड़ से गए हैं, धरा ने कहा। जोगाराम फिर से लकड़ियाँ काटने लगा।
अपने बच्चों को पढ़ाकर आपने बहुत अच्छा काम किया है, उनकी ज़िंदगी बन जाएगी। मेरे ख्याल में तो उन्हें आगे भी पढ़ना चाहिए, पढ़ाना चाहिए। दो तीन साल वो और पढ़ गए तो बहुत अच्छी नौकरी पा लेंगे। जोगाराम चुप रहा। तीसरे बेटे को क्यों नहीं पढ़ाया? उसके लिए पैसे नहीं बचे, जोगाराम ने शांत स्वर में कहा। तो जिन्हें पढ़ाया उनकी पढ़ाई बीच में ही छुड़वा रहे हो? पैसे खत्म हो गए। जोगाराम ने शांत निगाहों से धरा को देखा। जोगाराम ने शांत निगाहों से धरा को देखा। सुनीता आंटी ने बताया था कि उन दोनों की पढ़ाई का दस लाख का खर्चा है। वो काजा के इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं। दस लाख काफ़ी बड़ी रकम होती है, पर मैं तुम्हें दे सकती हूँ कि बच्चों को आगे पढ़ा सको। कुल्हाड़ी तने पर रखकर जोगाराम धरा को देखने लगा। तुम चाहो तो कल सुबह मैं तुम्हें दस लाख दे दूँगी। क्योमो के बैंक में मैंने पैसा रखा हुआ है। तुम मेरे काम आओ, मैं तुम्हारे काम आऊँगी। ये तो तुम भी समझ रहे हो कि दस लाख रुपया कितना ज़्यादा होता है और बिना किसी मतलब के किसी को नहीं दिया जाता। मेरा मतलब क्या है तुम समझते ही हो जोगाराम। मुझे डोबू जाति तक जाना है, उस जाति के लोगों से मिलना है, उनके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी पानी है, उनसे मेल जोल बढ़ाना है, परंतु वहाँ तक तुम ही मुझे ले जा सकते हो। सोच लो, तुम्हारे बच्चे पढ़ जाएंगे, तुम मेरे लिए कुछ करो, मैं तुम्हारे बच्चों के लिए कुछ करूँगी। बाकी बात मैं तुम्हारी पत्नी से भीतर जाकर कर लेती हूँ। अपनी पत्नी से भी सलाह कर लेना। ये तुम्हारे बच्चों के भविष्य का सवाल है। मुझे डोबू जाति के ठिकाने तक ले जाकर तुम अपने दो बच्चों का भविष्य संवार लोगे। धरा ने कहा और मकान के दरवाजे की तरफ बढ़ गई। अगले दिन सुबह जोगाराम संतराम के घर पहुंचा। धरा कुछ देर पहले ही सोई उठी थी और अब चाय का प्याला लेकर बाहर खुले में ही कुर्सी पर बैठी यहाँ के बदलते मौसम को देख रही थी। इस वक्त सुहाना मौसम था। धरा ने बीना को कह दिया था कि नहाने के लिए पानी गर्म कर दे। जोगाराम को उसने आते देख लिया था। धरा के मन में आशा जगी कि शायद दस लाख का या बच्चों की पढ़ाई का असर जोगाराम पर हो गया है, तभी वो इधर आया। धरा कुर्सी से उठ खड़ी हुई। जोगाराम बाहर ही गेट पर रुकते हुए गंभीर स्वर में बोला, मैं तुमसे बात करना चाहता हूँ। अभी आऊँ या नहाकर? धरा ने पूछा। नहाकर आ जाना, कहकर जोगाराम पलटा और चला गया। एक घंटे बाद धरा नीली कमीज सलवार पहने जोगाराम के घर जा पहुंची। उसके सिर के बाल अभी भी गीले थे। जोगाराम उसी पेड़ के तने पर बैठा था जिसे वो कई दिनों से काटने पर लगा था। अब वो मात्र दो फुट का ही बचा था। पास में दो कुर्सियां पड़ी थी। धरा गीले बालों को संभालते कुर्सी पर जा बैठी। जोगाराम के चेहरे पर गंभीरता दिख रही थी। कहो, धरा बोली। मेरी पत्नी सोचती है कि बच्चे पढ़ लिख जाएंगे तो बहुत अच्छा होगा, जोगाराम बोला। तुम्हें भी ऐसा सोचना चाहिए। बच्चों को पढ़ाओ, उनका दिल मत तोड़ो, धरा गंभीर सी कह उठी। डोबू जाति में तुम्हारी क्या दिलचस्पी है? जोगाराम के चेहरे पर बेचैनी आ ठहरी। मैं सरकारी नौकर हूँ। मैं पुरातत्व विभाग के उस डिपार्टमेंट में काम करती हूँ जिसका काम पुरानी जनजातियों के साथ संपर्क बनाना, उन्हें उपहार देना, मेल जोल बढ़ाना, दोस्ती करना और फिर धीरे धीरे उन्हें अपनी दुनिया में शामिल कर लेना है। इसलिए हम आज भी उन जातियों को खोजते हैं जो दुनिया से कटकर अलग रहती हैं, धरा ने बताया। डोबू जाति का कैसे पता चला? जोगाराम का सर तीखा हो गया। कबाड़ी की दुकान से एक विदेशी पर्यटक की लिखी किताब मिली जिसमें डोबू जाति के बारे में बताया गया था कि वो आज भी इस तरह बर्फीले पहाड़ों पर कहीं है, कहीं पर बसती है।
वही पता करने यहाँ आ गई। जोगाराम धरा को देखता रहा, फिर बोला, तो तुम डोबू जाति की तरफ जाना चाहती हो? हाँ। कोई फ़ायदा नहीं, जोगाराम ने सख्त स्वर में कहा। वो खूंखार लोगों की बस्ती है और बाहरी लोगों को अपने आसपास देखते ही ख़त्म कर देती है। वो कुछ अजीब से लोग हैं। वहाँ जो भी गया वो कभी भी वापस नहीं लौटा। इस बात का मुझे पूरा भरोसा है कि अगर तुम उस तरफ गई तो ज़िंदा नहीं बच सकोगी। मैं उन्हें संभाल लूँगी। वहम में मत रहो, वो खूंखार लोग हैं। तुम अभी कुछ नहीं जानते उनके बारे में। वो अपनी दुनिया से कभी बाहर नहीं आते और बाहर वाले को अपने पास नहीं देखना चाहते। उनकी गतिविधियाँ रहस्यमय हैं। डोबू जाति अपने आप में रहस्य है। वहाँ एक दूसरे की जान ले लेना मामूली बात है। वो लोग ज़बरदस्त योद्धा हैं। वो अपना पूरा जीवन योद्धा बनने में लगा देते हैं। अपने हथियारों का वो खुद ही निर्माण करते हैं, जैसे कि तलवारें, बड़े बड़े चाकू और वो भी पचासों तरह के हथियार। वो पूरा जीवन योद्धा बनने में लगा देते हैं। धरा क्या उठी। हाँ, योद्धा बनकर क्या करते हैं? किससे लड़ते हैं वो? मैं नहीं जानता, पर उस जाति की पढ़ाई लिखाई सिर्फ योद्धा बनना ही है। जो योद्धा नहीं बन सकते वो वहाँ के अन्य कामों को देखते हैं। उनकी अपनी देवी है, उसकी पूजा करते हैं वो। जहाँ वो रहते हैं वहाँ आकाश में मैंने अपने जीवन में दो बार दो तीन बार चमक होती देखी है। उस चमक को मैं आज तक नहीं समझ पाया। मैं वहाँ जाना चाहूँगी। मारी जाओगी, जोगाराम ने सख्त स्वर में कहा। ऐसा कुछ नहीं होगा, मुझे वहाँ जाना ही है, धरा बोली। इस तरह की दो जातियों से मेरा वास्ता पड़ चुका है और मैंने उन्हें संभाल लिया था। औरतों को ये लोग ज़्यादा शक से नहीं देखते और तुम मेरी बात समझ नहीं पा रही, जोगाराम खींच कर कह उठा। डोबू डोबू जाति रहस्यमय है। ये लोग बाहरी लोगों के साथ नहीं बात करते, देखते ही उन्हें मार देते हैं। बहुत क्रूर हैं ये। मेरी चिंता मत करो, धरा मुस्कुरा उठी। तुम दूर से ही मुझे बता देना कि वो लोग उस तरफ रहते हैं, मैं चली जाऊंगी। तुम दो दिन मेरा इंतज़ार करना, मैं ना आई तो वापस तुम वापस चले आना। जोगाराम होठ बीचे धरा को देखता रहा। तुम इतनी ज़्यादा चिंता क्यों कर रहे? तुम उनकी बस्ती में भी नहीं देख, देख सकती। तुम उनकी बस्ती भी नहीं देख सकती, जोगाराम ने कहा। क्या मतलब? वो लोग अपने रहने के ठिकाने पर पहरा रखते हैं। ये उनकी सामान्य क्रिया है। वो भूतों की तरह छिपकर पहरा देते हैं और तुम्हारी गर्दन उड़ जाने के बाद तुम्हें पता लगेगा कि तुम्हारी मौत हो गई। वो ऐसे खतरनाक शिकारी योद्धा हैं, अपने हथियार से गर्दन पलों में ही अलग कर देते हैं। इस कला में उन्हें महारत हासिल है। वो बेआवाज़ पास पहुंच जाते हैं और उनकी सांसों की आवाज़ भी तुम सुन नहीं सकती। तुम्हें पता ही नहीं चलेगा कि तुम्हें क्या हो गया है। गर्दन अलग चुक अलग हो चुकी होगी तुम्हारी। एक बार वो शिकार को देख लें तो फिर वो ज़िंदा नहीं रह सकता। वो उसका अंत तक पीछा करते हैं और उसे मार कर ही दम लेते हैं। डोबू जाति का योद्धा हम बीस लोगों पर भारी पड़ता है और सबको मार देता है। वो बात नहीं करते, सीधा गला काटते हैं, अचानक सामने आकर वार करते हैं। तुम ये भी नहीं देख सकती कि वो कहाँ रहते हैं, उससे पहले ही वो तुम्हें ख़त्म कर देंगे। धरा जोगाराम के चेहरे को देखती रही, फिर क्या उठी। तुम मुझे डराना चाहते हो कि मैं वहाँ ना जाऊँ? तुम मुझे मेरे बच्चों की पढ़ाई के लिए दस लाख रुपए दे रही हो। उसी दस लाख की खातिर मैं तुमसे बात कर रहा हूँ, परंतु मैं तुम्हें अंधेरे में नहीं रखना चाहता।
मैं जो कह रहा हूँ वो सच है, जोगाराम ने गंभीर स्वर में कहा। तुम चिंता मत करो, मैं उन लोगों को संभाल लूँगी। बच्ची हो जो मेरी बातों को समझ नहीं पा रही। तुम्हारे साथ कोई नहीं है। अभी तो मैं अकेली हूँ और डोबू जाति की खोज खबर लेने आई हूँ। एक मुलाकात कर लूँ डोबू जाति के लोगों से, उसके बाद मैं विभाग के बाकी लोगों को भी बुला लूँगी, धरा ने कहा। मतलब कि तुम डोबू जाति की तरफ जाना चाहती हो। मेरी बातों का कोई असर नहीं हुआ तुम पर। थोड़े बहुत खतरे की मैं परवाह नहीं करती, पहले भी ऐसे खतरे उठा चुकी हूँ। ये खतरा, ये थोड़ा बहुत खतरा नहीं है, जोगाराम गुस्से से बोला। वो तो मैं मार देंगे। तो मैं अपना डर नहीं है? मैं पहले ही रुक जाऊँगा, जोगाराम ने धरा को घूरा। पर खतरा मुझे भी है, लेकिन मैं यही चाहूँगा कि तुम उधर मत जाओ। ऐसा कोई भी करिश्मा नहीं होगा कि तुम जिंदा लौट आओ। मत जाओ उधर। मैं जाऊँगी, तुम मेरी ज़्यादा चिंता कर रहे हो। तो तुम मर तो तुमने मरने का फैसला कर लिया है। धरा मुस्कुराई, बोली, तुम्हें पैसे पहले चाहिए या बाद में? जोगाराम कठोर निगाहों से धरा को देखता रहा, फिर कह उठा, पहले पैसे लूँगा, क्योंकि तुम जिंदा नहीं लौट सकोगी। मेरे साथ क्यों चलो, बैंक से तुम्हें पैसे निकाल कर दे देती हूँ। बेशक आज चलो, आज पैसे ले लोगे तो कल हम डोबू जाति की तरफ रवाना हो सकते हैं। वक्त बर्बाद करने से क्या फ़ायदा? धरा ने कहा। तुम मेरी बात को ज़रा भी गंभीरता से नहीं ले रही कि वहाँ से तुम जिंदा नहीं लौटोगी, जोगाराम नाराज़गी से बोला। धरा ने जोगाराम को देखा, फिर कह उठी, तुम दो साल पहले कुछ लोगों को उस तरफ ले गए थे, उनके साथ क्या हुआ? जोगाराम ने गहरी सांस ली और बोला, वो सब मर गए। कैसे? मेरे देखते ही देखते वो मर गए। जोगाराम ने सूखे होंठों पर जीभ फेरी। मेरी किस्मत अच्छी थी कि मैं बच गया। हुआ क्या था? धरा की निगाह जोगाराम के चेहरे पर थी। वो छह लोग थे, जाने कहाँ से डोबू जाति के बारे में मालूम करके आए थे। कहते थे डोबू जाति पर किताब लिखनी है, इसलिए उन्हें करीब से जानना है। मैंने उन्हें बहुत कहा कि वहाँ जाना मौत को दावत देना है, परंतु वो नहीं माने। उन्हें वहाँ तक ले जाने का मुझे अस्सी हज़ार रुपया मिला था। जोगाराम गंभीर और धीमे स्वर में कह रहा था। रास्ते का खर्च उनका था। रास्ते का खर्च? धरा ने पूछा। घोड़े घोड़े चाहिए थे। पहले दो दिन का सफ़र घोड़ों पर तय किया जाता है, उसके बाद बाकी के दो दिन पैदल चलना पड़ता है। किराए पर उन्होंने घोड़े लिए थे, परंतु घोड़े के मालिक ने घोड़ों की पूरी कीमत ली थी कि वापस आने पर पैसे वापस हो जाएंगे। मैं उन छह लोगों को डोबू जाति के ठिकाने के करीब ले गया। यह तो पहले से तय था कि मैंने वहाँ करीब नहीं जाना है, दूर से ही रास्ता दिखा देना है। जब उस जगह के करीब पहुँच जाऊँ, जब आधे पौने घंटे का रास्ता रह गया तो मैंने उन्हें रास्ता बता दिया और खुद वहीं रुक गया। उन्होंने मुझे वहीं वापसी तक इंतज़ार करने को कहा, परंतु मैं जानता था कि वो वापस नहीं लौट सकेंगे, मार दिए जाएंगे। जब वो आगे गए तो मैं काफ़ी पीछे रहकर उन पर नज़र रखता पीछे आने लगा कि देखूँ तो सही कि उनके साथ होता क्या है। एक घंटे बाद जब वो डोबू जाति के करीब, काफ़ी करीब पहुंच गए तो उस वक्त शाम हो चली थी। मैंने स्पष्ट तौर पर देखा कि उनके पीछे से एक आदमी भूत की तरह पेड़ से कूदा, उसके हाथ में फरसे जैसा कुछ था। पलक झपकते ही उसने अपने हाथ से दो की गर्दन काट दी। मैंने उनके सिरों को उछलकर दूर गिरते देखा। तुम सोच सकती हो कि देखकर मेरी क्या हालत हो गई होगी। तब तक बाकी के चारों सतर्क हो चुके थे। उन्होंने उस फरसेबाज का मुकाबला करना चाहा, परंतु वो इतना फुर्तीला था कि मैं दंग रह गया।
उसने चारों को घायल कर दिया और फिर उन चारों की गर्दनें काट दी। मैं दूर था, इसलिए बचा रह गया। मैंने उन छह को मरते देखा था। मेरी टांगें जवाब दे गई। मैं वहाँ से भाग नहीं सका और वहीं बैठा रहा। आधी रात के बाद जाकर मुझे होश आया तो मैं पलटकर उस जगह से भाग निकला। मैं डर गया था। मेरा दिमाग ख़राब हो गया था। मुझे यकीन नहीं आया कि उन छह को मिनटों में गर्दन काट कर मार डाला गया। मैं बर्फ़ के जंगल के वीरानों में भटकता रहा। मैं रास्ता भूल गया था अपनी बस्ती का। दहशत मेरे दिमाग पर सवार थी। भूखे पेट कई दिन में भटकता रहा। बस मुझे इतना पता है कि बीस दिन बाद ही मैं यहाँ वापस आ पाया था। सूख कर पतला हो गया था। घर आते ही मैं घर में छिप गया। दो महीने तक मैं घर से बाहर नहीं निकला। गर्दन कटने का दृश्य मैं आज तक नहीं भूल पाता। उसके बाद से तो मैं उधर जाने की सोच भी नहीं सकता। अब तुम कहती हो कि वहाँ जाने के मुझे दस लाख दोगी। बच्चों की पढ़ाई के लिए मैं ये काम करने को तैयार हो रहा हूँ। मेरी पत्नी भी यही चाहती है कि बच्चे पढ़ाई पूरी कर पूरी कर लें, कॉलेज में एडमिशन ले लें। धरा गंभीर सी जोगाराम के चेहरे को देखती रही। जोगाराम के होंठ बिछे थे। वो बेहद गंभीर दिख रहा था। अगर मेरी बात सुनकर तुमने उधर जाने का प्रोग्राम छोड़ दिया तो मुझे खुशी होगी। जोगाराम क्या उठा। मेरा प्रोग्राम नहीं बदला, मैं जाऊंगी। जोगाराम ने कुछ नहीं कहा, उसे देखता रहा। मारने वाले ने उन लोगों से कोई बात की थी? धरा ने पूछा। मैं नहीं जानता, दूर था, शायद नहीं की थी। जोगाराम विचलित स्वर में क्या उठा। तुम्हें डोबू जाति के बारे में जानकारी कैसे मिली? जोगाराम चुप रहा। तुम्हारे कहने के हिसाब से डोबू जाति किसी से संबंध नहीं रखती, तो तुम्हें कैसे पता कि वो अपना सारा जीवन योद्धा बनने में लगा देते हैं? तुम्हें कैसे पता कि उनकी बस्ती कहाँ है? तुम्हें कैसे पता कि एक बार डोबू जाति की बस्ती के एक आदमी से मेरी बात हो गई थी। ये तब की बात है जब मैं बीस साल का था। उस तरफ निकल गया था तो बर्फ़ के जंगल में वो मुझे मिल गया था। उन लोगों की अपनी ही भाषा है, परंतु वो हमारी भाषा जानता था। उसने बताया कि वो अपनी जाति के कामों के सिलसिले में हमारी दुनिया में आता जाता है। उसने बताया कि इन लोगों की बस्ती में सिर्फ कुछ लोगों को ही बस्ती से बाहर जाने की इजाज़त है। किसी में इतनी हिम्मत नहीं कि आज्ञा का उल्लंघन कर सके। उसने ही अपनी बस्ती के बारे में कुछ बातें बताई मुझे, जिसमें यह बात भी थी कि पूरे चांद की रात को डोबू जाति पेट के बल लेट जाती है। वो लोग पूरे चांद की रात से डरते हैं, जबकि सब स्पष्ट नज़र आता है, बेशक कुछ भी हो जाए, वो पूरे चांद की रात पेट के बल लेट कर बिताते हैं, उन्हें उठने का हुक्म नहीं होता। अजीब बात है, ये डोबू जाति का नियम है। मैं जब भी पूरा चांद निकला देखता हूँ तो डोबू जाति को ज़रूर याद करता हूँ। फिर उन छह लोगों के सिर कटते नजर आते हैं तो काँप कर रह जाता हूँ। और क्या जानते हो डोबू जाति के बारे में? धरा ने पूछा। डोबू जाति का सबसे ज़बरदस्त खूंखार योद्धा babusa था। वो था? था से तुम्हारा क्या मतलब? जोगाराम धरा को देखने लगा, फिर धीमे स्वर में बोला, अब उसने डोबू जाति छोड़ दी है। अपनी जाति से उसने विद्रोह कर दिया है। ये छः महीने पहले की बात है। babusa ने विद्रोह क्यों किया अपनी जाति से? मैं नहीं जानता। छः महीने पहले की बात तुम्हें कैसे मालूम है? जोगाराम ने ओढ़ बीच लिए। बताओ, तुम्हारी बताई बातें मैं किसी से कहूँगी नहीं। धरा क्या उठी। उस जाति का वो आदमी जो मुझे बीस साल की उम्र में मिला था, वो अब भी मिलता है कभी कभी। हमें बातें होती रहती हैं। मैं अपनी बातें बताता हूँ, वो अपनी बातें बताता है। कभी कभी अपनी बस्ती की बातें भी बता देता है। और क्या बताया उसने? बहुत कुछ, बहुत बातें हैं। मैं तुम्हें सब बता दूंगा। बेहतर होगा कि तुम वहाँ ना जाओ, मारी जाओगी। मैं जाऊंगी तो बाकी बातें सफ़र के लिए जमा रखो। रास्ते के दौरान बातें होती रहेंगी। चार दिन का सफ़र है। और babusa कहाँ है?
मैं नहीं जानता। डोबू जाति छोड़कर वो चला गया है। मैंने उसे कभी देखा नहीं। जानता नहीं। मुझे सिर्फ इतना पता है कि उसे रुकने के लिए कठोर आदेश दिए गए, परंतु वो नहीं रुका। और डोबू जाति में ऐसा कोई योद्धा नहीं था जो बबू babusa के सामने पड़ने की हिम्मत कर सकता। ऐसे में योद्धाओं को babusa को पकड़ने का आदेश दिया गया, परंतु कोई भी babusa को पकड़ ना सका। बारह लोगों को babusa ने उसी वक्त मार दिया जो उसकी तरफ बढ़े थे। तब सबको यह आदेश मिला कि babusa को ना रोका जाए। डोबू जाति babusa से डरती है? धरा ने सोच भरे स्वर में कहा। डोबू जाति में babusa से बड़ा कोई योद्धा नहीं है। babusa किसी से नहीं डरता। babusa डोबू जाति के नियमों की परवाह नहीं करता। वो अपनी मन मर्जी की ज़िंदगी जीता आया है। तुम्हें नहीं पता कि babusa ने अपनी जाति से विद्रोह क्यों किया है? ये नहीं पता। डोबू जाति के उस अपनी पहचान वाले से तुम कैसे मिलते हो? वो मेरे पास मेरे घर पर आ जाता है, परंतु ये बात उसकी जाति वाले नहीं जानते। ये जानकर कि उसके बाहरी लोगों के साथ संबंध है, उसकी जाति वाले उसे मार देंगे। तो वो खतरा उठाकर तुमसे क्यों मिलने आता है? उसका कहना है कि मुझसे बातें करके उसे अच्छा लगता है। क्या नाम है उसका? उसका नाम बताकर मैं उसे खतरे में नहीं डालूंगा। मुझे उससे मिलवा सकते हो? कभी नहीं। हमें ये बात तय है कि इसके बारे में मैं किसी को नहीं बताऊंगा। अगर बताया तो वो मेरे पास आना बंद कर देगा। जो जैसा भी है मेरे से ठीक से पेश आता है। मैं बिना मैं बिना वजह उसे खोना नहीं चाहता। जोगाराम ने गंभीर स्वर में कहा। हम कल डोबू जाति की तरफ जा सकते हैं जोगाराम? धारा ने गंभीर स्वर में कहा। अगर तुम मरना ही चाहती हो तो मुझे कोई ऐतराज़ नहीं। जोगाराम ने रूखे स्वर में कहा। जब मुझे पैसा मिल जाएगा उससे अगले दिन हम अपना सफ़र शुरू कर देंगे। दस लाख तुम्हें आज ही मिल जाएगा। तुम्हें मेरे साथ क्योमो चलना होगा। वहाँ बैंक से पैसा निकालना है। धरा क्या उठी। वो वीरान बर्फीली पहाड़ी थी। आसपास के पहाड़ों पर बर्फ बिछी हुई थी। लंबे ऊंचे घने पेड़ बर्फ से ढके हुए सफ़ेद पड़े थे। कोहरे के बादल इधर उधर लहरा रहे थे। कोई रास्ता नहीं था, कोई पगडंडी नहीं थी। इस तरफ आम लोगों का आना जाना नहीं होता था, या फिर यूं कह लें कि कोई इस तरफ आता ही नहीं था। कोई आबादी नहीं थी इस तरफ। सालों साल के बारह महीने बर्फ़ गिरती थी यहाँ। लाहौल स्पीति की सीमा थी इस तरफ, जो कि जम्मू कश्मीर की सीमा से लगती थी। सीमा के उस पार जम्मू कश्मीर वाले हिस्से में भी मीलों तक कोई नहीं बसता था। बर्फ़ की मारी ऐसी थी कि इंसानों का वहाँ बस पाना संभव नहीं था। उस बर्फ़ से ढकी घाटी में घोड़ों की टापों की आवाज़ें गूंज रही थी। सुरमई अंधेरा फैलने लगा था। शाम के पाँच बज रहे थे। सूर्य तो दोपहर से ही गायब था, परंतु शाम को कुछ देर के लिए फिर आ गया था। कुछ ही देर में गहरा अंधेरा छा जाता था। बर्फीली जगहों पर रात जल्दी से हो जाती और दिन भर दिन देर बाद निकलता था। घोड़ों पर जोगाराम और धरा थे। दोनों ने पीठों पर बैग लटका रखे थे। दो एक थैले घोड़ों के साथ भी बांधे हुए थे। सुबह छः बजे सफ़र शुरू किया गया था और रास्ते में सिर्फ एक बार आधे घंटे के लिए रुके थे कि घोड़ा सुस्ता सके, तभी थोड़ा बहुत कुछ खा लिया था। यानी कि दस ग्यारह घंटों से लगातार सफ़र जारी था। रास्ते में दो तीन जगह पहाड़ों के हिस्से कटकर गिरे हुए थे। वहाँ से निकलने में काफ़ी कठिनाई हुई थी। इस सफ़र के दौरान दोनों में कोई खास बात नहीं हुई थी। जोगाराम के चेहरे पर गंभीरता नाच रही थी। एक दिन पहले दोनों क्योमो गए थे और धरा ने बैंक से दस लाख निकालकर जोगाराम को दे दिए थे।
उसके बाद धरा ने चक्रवर्ती साहब को मुंबई फ़ोन किया कि वह कल सुबह जोगाराम के साथ डोबू जाति से मिलने जा रही है। चार दिन का सफ़र है। पैसे लेकर जोगाराम के चेहरे पर खुशी नहीं आई थी, क्योंकि वो जानता था कि इस सफ़र का अंत बुरा होने वाला है। टाकलिंग ला पहुंचकर उसने पैसे सुनीता के हवाले किए और दो बढ़िया घोड़ों का इंतज़ाम किया। घोड़ों के मालिक को जोगाराम ने धरा से दस हज़ार रुपये लेकर दिया और अपनी गारंटी दी कि महीने के भीतर उसे घोड़े वापस मिल जाएंगे। उसके बाद वो और धरा सफ़र की तैयारियों में ही रहे। सुनीता ने रास्ते के लिए ढेर सारे पराठे और अचार बांध दिया था। इस तरह सुबह सफ़र शुरू हुआ था। इस सफ़र से जोगाराम किसी भी तरह से खुश नज़र नहीं आया था। अब वे इतनी दूर आ गए थे कि दुनिया से कट चुके थे। यहाँ कोई इंसान नहीं था। अलबत्ता कभी कभार कोई जानवर दिख जाता था जो कि इनकी आहट पाकर भाग जाता। अब सर्दी और भी बढ़ गई थी। अंधेरा होता जा रहा था। आगे का सफ़र जारी रखना मुमकिन नहीं था। धरा को घुड़सवारी का ज्ञान नहीं था। सुबह के तीन घंटे घोड़े की पीठ पर बैठकर कठिनता से बिताए थे, परंतु उसके बाद दौड़ते घोड़े पर बैठने की अभ्यस्त होती चली गई। लगाम का इस्तेमाल भी आता चला गया। घुड़सवारी के बारे में ज़रूरी बातें जोगाराम रास्ते में बताता जा रहा था। अब धरा को घुड़सवारी से कोई दिक्कत नहीं हो रही थी। अंधेरा होने वाला है, धरा ने ऊंचे स्वर में कहा। तो घोड़े मध्यम गति से दौड़ रहे थे। आधा घंटा अभी और चलना है, फिर एक जगह आएगी जहाँ हम रात बिताएंगे, जोगाराम ने कहा। परंतु अंधेरा तो पाँच दस मिनट में हो जाएगा, उसकी तुम फिक्र मत करो। अंधेरा होते ही घोड़ों की रफ्तार बहुत कम कर दी गई। तुम अपना घोड़ा मेरे पीछे रखो, जोगाराम ने कहा। अब घोड़े दौड़ नहीं रहे थे, चल रहे थे। जोगाराम घोड़े पर आगे था, धरा पीछे। ठंड से भरे इस वीरान सन्नाटे में धरा का दिल तेजी से धड़क रहा था। डर जैसा महसूस हो रहा था उसे, परंतु जोगाराम यहाँ के हर रास्ते से वाकिफ था। धरा को उस पर पूरा भरोसा था। गहरे अंधेरे में घोड़ों के हिनहिनाने की आवाज़ें उठ, उठ जाती थी। कितना दूर जाना है? धरा ने पूछा। कुछ देर और। वहाँ रहने को क्या है? पहाड़ी खो है, वहाँ घोड़े भी आ जाएंगे, वरना इतनी सर्दी में घोड़ों की और हमारी जान निकल जाएगी। यहाँ की सर्दी जान ले लेती है। यूँ समझो कि इस वक्त हम बर्फ़ के प्याले में बैठे हैं, जोगाराम ने कहा। शाम के इस अंधेरे में बर्फ़ से लदे सफ़ेद पहाड़ चांदी की तरह चमकते नजर आ रहे थे। दोनों घोड़ों की पीठ पर बैठे आगे बढ़ते रहे। आसपास बर्फ़ से लदे पेड़ फैले थे। ज़मीन पर भी बर्फ़ पड़ी हुई थी। तभी पानी की एक मोटी सी बूंद धरा की बाहाँ पर गिरी। बरसात शुरू हो रही है, धरा जल्दी से कह उठी। जोगाराम ने जवाब में कुछ नहीं कहा। पाँच सात मिनट बाद वे एक पहाड़ के करीब जा पहुंचे। जोगाराम ने घोड़ा रोका, नीचे उतरा और घोड़े की पीठ थपथपाकर घोड़े की जीन के साथ बांध रखे थैले में से एक ढक्कन वाली बोतल निकाली, जिसमें मिट्टी का तेल डालकर उसे लैंप जैसा बना रखा था। ढक्कन के बीच में से बत्ती बाहर निकल रही थी, जिसे उसने जलाया तो लैंप जैसी वो जल उठी, जिसे लिए सामने कुछ कदमों की दूरी पर पहाड़ की तरफ बढ़ गया तो धरा की हड़बड़ाई आवाज़ आई, मैं क्या करूं? घोड़े पर ही रहो, जोगाराम ने ऊंचे स्वर में कहा। बरसात की मोटी मोटी बूंदें पड़नी शुरू हो गई थी। जानलेवा सर्दी थी। धरा रह रह कर सर्दी की वजह से कांप रही थी। वो जोगाराम को देख रही थी। उसे ऐसा लगा जैसे जोगाराम पहाड़ के भीतर प्रवेश कर गया हो। हाथ में पकड़ी लैंप जैसी रोशनी नज़रों से ओझल हो गई थी। अंधेरे की वजह से पहाड़ की खो धरा को नज़र नहीं आ रही थी। वो जोगाराम को गायब होते पाकर कुछ डर सी गई थी। एक डेढ़ मिनट बाद उसे वापस आती रोशनी दिखी। घोड़े से नीचे उतरो, जोगाराम की आवाज़ आई। खो ठीक है, रात हम यहीं रहेंगे। घोड़े से उतरने में हाथ लगाओ मुझे, मेरी पीठ बहुत दर्द कर रही है।
जोगाराम ने सहारा देकर धरा को नीचे उतारा। घोड़े की लगाम पकड़ लो और मेरे पीछे आओ। इस तरह वह घोड़ों सहित खो में पहुंच गए। सामने से खुली और भीतर से कुछ गहरी थी। इस सर्दी के बुरे मौसम से बचने के लिए अच्छी जगह थी। लैंप की रोशनी इस अंधेरे में बहुत बड़ी सहारा थी। धरा दोनों हाथों से पीठ को थामे एक तरफ खड़ी हो गई। पीठ पर लदा बैग उतार दिया था। जोगाराम ने अपना बैग उतार कर एक तरफ रखा, फिर घोड़ों की जीन्स के साथ बंधे थैलों को उतार कर नीचे रखा। उसके बाद घोड़ों की जीन को खोलकर घोड़ों से अलग किया और पास में रख दिया, ताकि रात भर घोड़े बिना बोझ के आराम कर सके, झपकी ले सके। फिर खो के भीतरी हिस्से की तय भीतरी हिस्से की एक जगह साफ की और जोगाराम ने बैग और थैले वहाँ रखे। दो चादरें निकालकर वहाँ बिछा दी। कड़ाके की सर्दी में यह बिछौना बहुत कम था, परंतु सफ़र के हालात को देखते हुए यह आरामदायक था। जो मिल गया वही बढ़िया। धरा एक चादर पर बैठ गई। जोगाराम ने अपने बैग से बोतल गिलास निकाला और गिलास तैयार करके शराब का घूंट भरा। तुम पीना चाहो तो मैं नहीं पीती, धरा बोली। तो खाना खा लो, अभी आराम करूँगी। जोगाराम ने दो घूंट एक साथ भरे, फिर बोला, सुबह हमने यहाँ से चल पड़ना है। यहाँ दिन छोटे होते हैं, जल्दी अंधेरा हो जाता है। जब उठाओगे उठ जाऊँगी। मैंने पहली बार घुड़सवारी की है, बहुत थक गई हूँ। लैंप की रोशनी में वे एक दूसरे को स्पष्ट देख पा रहे थे। तुम यहाँ के सब रास्तों को जानते हो? धरा बोली। इन रास्तों पर मैंने बहुत वक्त बिताया है। अकेले? हाँ, अकेले और भूखे प्यासे। क्यों आते थे तुम इस तरफ? डोबू जाति को देखने समझने के लिए। तो क्या देखा समझा? कुछ खास नहीं, ये लोग खतरनाक है, बेरहम है, बाहरी लोगों को ज़रा भी पसंद नहीं करते, देखते ही मार देते हैं। धरा चुप रही। तुम चाहो तो अभी भी वापस चल सकती हो, मैं तुम्हारे पैसे लौटा दूंगा, जोगाराम बोला। मैं वापस जाने नहीं आई, वो तुम्हें मार देंगे, देखते ही मार देंगे। मारने से पहले वो कोई बात भी नहीं करते। मैं उनसे मिलूंगी, उन्हें समझाऊंगी कि तुम कुछ नहीं समझा सकोगे, तुम्हें मौका ही नहीं मिलेगा कि उन्हें ठीक से देख पाओ। मेरी बात का यकीन करो कि वो वास्तव में भूतों की तरह सामने आते हैं, उनके करीब आने का भी पता नहीं लगता और दुश्मनों को मार देते हैं। वो ट्रेंड है इस तरह किसी की जान लेने के लिए। जो भी उन्हें आदेश देता है उसने यही उन पहरेदारों से कह रखा है कि उन्हें देखते ही मार दो। मैंने उन लोगों की गर्दन उड़ती देखी थी, ऐसे जैसे किसी फल को पेड़ से तोड़कर फेंका जाता है। वो सिर्फ एक था और उन पांचों को मिनट भर में ख़त्म कर दिया और गायब हो गया। वो तुमने उनकी बस्ती को देखा है? धरा ने एकाएक टोका। जोगाराम ने धरा को देखा और गिलास से तगड़ा घूंट भरकर बोला, नहीं, कभी नहीं देखा। नहीं देखा? ये कैसे हो सकता है कि तुम अभी तक उनकी बस्ती को नहीं देख पाए जबकि कई बार वहाँ गए? धरा बोली। उनकी बस्ती को कोई नहीं देख पाता। ये कैसे संभव? वो पहाड़ों के भीतर रहते हैं। उधर पहाड़ों की लंबी श्रृंखला है, सब पहाड़ एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। कभी वो भीतर से खाली होंगे तो उन्हीं पहाड़ों में उन्होंने अपने रहने का स्थान बना लिया। मेरे ख्याल में उन्होंने अपने सहूलियत के हिसाब से उन पहाड़ों को और भी खोखला कर लिया होगा। उनकी दुनिया पहाड़ों के भीतर बसती है। इस तरह वे बर्फ़, सर्दी, बरसात से भी बचे रहते हैं। वे बाहर भी आते हैं खुले में, परंतु रहते वो पहाड़ों के भीतर ही हैं। मेरी जानकारी के हिसाब से पहाड़ों के भीतर जाने और आने का एक ही रास्ता है, दूसरा रास्ता है तो वो मैं नहीं जानता। हैरानी है कि वो पहाड़ों के भीतर रहकर अपना जीवन बिता रहे हैं, धरा ने कहा।
इन बर्फीली वादियों में पहाड़ों के भीतर रहना ही सुरक्षित है। वो पहाड़ों से बाहर कब निकलते हैं? जब दिल चाहे निकलते हैं। उनके बाहर निकलने पर कोई पाबंदी नहीं है। ये सारी बात तो मैं डोबू जाति वाले उसी दोस्त ने बताई। हाँ, डोबू जाति वाले और क्या क्या करते हैं? मैं समझा नहीं। वो खाते क्या हैं? पहले वो सिर्फ जानवरों को मारकर खाया करते थे, लेकिन उनकी संख्या बढ़ने की वजह से जानवर कम पड़ने लगे। ऐसे में अब वो भी हमारी तरह सब्जियां और दालें खाते हैं। उस जाति में कई लोगों का काम ही यही है कि बाहरी लोगों की तरह कपड़े पहनकर उन जैसे लगकर बस्ती कस्बे में जाना और खाने का सामान खरीद कर। उनके पास पैसे कहाँ से आते हैं? डोबू जाति में समझदार लोग भी हैं। उनके पास कीमती पत्थर हैं। वो कीमती पत्थर? हीरे जवाहरात जैसी चीज़ें। ओ, वो जानते हैं कि हमारी दुनिया में उन पत्थरों की बहुत मांग है। वो अपनी ज़रूरत के मुताबिक उन्हें बेचकर पैसा हासिल करते हैं। उनके सब काम बहुत अच्छी तरह से सिस्टम से चलते हैं। वो हमारी तरह कपड़े पहनते होंगे? किसी को कपड़ा हासिल हो जाए तो वो कपड़ा पहन सकता है, मना ही नहीं है, परंतु वे बिना कपड़ों के भी रहते हैं। वे कमर वाले हिस्से में कपड़ा अवश्य बांधते हैं। औरतें भी ऐसा करती हैं। उन्हें सर्दी का एहसास खास नहीं होता, क्योंकि सर्दी सहने की उनकी आदत हो चुकी है। जोगाराम ने गिलास खाली किया और नया तैयार करने लगा। अब खाना खा लूँ, धरा कह उठी। एक और पैग लूँगा, उसके बाद खाना खाऊंगा, जोगाराम ने कहा। उनकी शादियाँ कैसे होती हैं? उनमें शादियाँ नहीं होती, कोई भी किसी के साथ संबंध बना सकता है। आदमी औरत दोनों की सहमति होनी चाहिए। ओ, धरा ने सिर हिलाया। डोबू जाति के बच्चों का कोई माँ बाप नहीं होता। बच्चे जाति की मिल्कियत होते हैं। सामूहिक तौर पर सब मिलकर उन्हें पालते हैं, उनकी परवरिश करते हैं। औरत ने बच्चा पैदा किया तो बच्चा जाति के अन्य बच्चों में शामिल कर दिया जाता है। बाद में किसी को पता भी नहीं चलता कि उसका पैदा किया बच्चा कौन सा है। वो अन्य बच्चों के साथ पलता है और जब वो समझने के लायक हो जाता है तो उसकी शिक्षा शुरू हो जाती है। शिक्षा? युद्ध कला। बहुत कठोरता का इस्तेमाल करते हैं, उन्हें युद्ध कला सिखाई जाती है। परंतु कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जो युद्ध कला नहीं सीख पाते, तो उन्हें जाति के अन्य काम सिखाने पर लगा दिया जाता है। मतलब कि हर कोई युद्ध कला नहीं सीख सकता? धरा ने पूछा। जोगाराम ने गिलास से घूंट भरा और बोला, युद्ध कला सीखना बहुत मेहनत और लगन का काम है। इस जाति में सुलगते अंगारों पर चलाया जाता है, कीलों के नुकीले हिस्सों पर चलाया जाता है। हथियार चलाने की विशेष ट्रेनिंग और भी कठिन होती है। बहुत लंबे वक्त के लिए आंखों पर कपड़ा बांध दिया जाता है या कानों में ऐसा कुछ डाल दिया जाता है कि लंबे वक्त के लिए वो सुन ना सके। ऐसा करके डोबू जाति वाले योद्धाओं की एक नई इंद्री विकसित करते हैं कि आपको कुछ नज़र नहीं आ रहा और आसपास मौजूद दुश्मनों का मुकाबला उसी स्थिति में करना होता है कि आपको कुछ सुनाई नहीं दे रहा है और दुश्मन घात लगाए हर तरफ मौजूद है, उससे बचाना है खुद को। ये सब सीखना तो बहुत कठिन है। मुझे सब कुछ नहीं मालूम कि वो लोग और भी क्या क्या करते हैं, परंतु इस जाति की ज़िंदगी की अहम वजह जीने की युद्ध कला में मास्टर बनना होता है। बेहतरीन योद्धा बनने का जुनून होता है इन पर। सीखने के दौरान ये अपनी जान तक दांव पर लगाने से पीछे नहीं हटते। परंतु डोबू जाति में युद्ध की सारी कलाओं का ज्ञाता कोई नहीं बन सका, babusa को छोड़कर। babusa एकमात्र babusa ही रहा जो डोबू जाति की सारी युद्ध कला सीखने में नंबर वन रहा। babusa ऐसा योद्धा डोबू जाति में दूसरा नहीं। उससे दूसरे योद्धा भी डरते हैं, बल्कि डोबू जाति के बड़े भी उससे ठीक से पेश आते थे।
तुमने बताया था कि babusa जब विद्रोह पर उतरा तो कोई उसे रोक नहीं पाया। हाँ, उसने रोकने की उसे रोकने की कोशिश की तो उसने कई योद्धाओं को खत्म कर दिया। babusa का कोई मुकाबला नहीं कर सकता, ये बात डोबू जाति के बड़े जानते हैं। इसी कारण babusa के सामने से योद्धा हटा दिए गए। मुझे ये नहीं समझ में आ रहा कि इस प्रकार योद्धा तैयार करके ये लोग करते क्या हैं। मैं नहीं जानता। तुमने अपने उस दोस्त से पूछा नहीं था? पूछा था, परंतु उसने कोई जवाब नहीं दिया। डोबू जाति के बारे में और कुछ बताओ। ज़्यादा नहीं जानता मैं। जब मैंने उससे डोबू जाति की भीतरी जानकारी लेनी चाहिए तो उसने सिर्फ इतना ही कहा कि वो जाति की भीतरी बातें नहीं बताएगा, परंतु उसने ये अवश्य कहा कि उसकी जाति इस दुनिया के लोगों के लिए रहस्य की तरह है। हम ऐसा बहुत कुछ करते हैं जो हमारी दुनिया वाले सोच भी नहीं सकते। बताया नहीं कुछ? नहीं, जोगाराम ने इनकार में सिर हिलाया। मतलब कि वो अपनी जाति के रहस्य तुम्हारे सामने नहीं खोलना चाहता। हाँ, इस बारे में उसने स्पष्ट मना कर दिया था। वो आदमी अपनी जाति के क्या काम करने बाहर आता है? वो कपड़े लेकर आता है, जाति के लोगों की ज़रूरतों का सामान लाता है, इसी तरह का काम। babusa ने विद्रोह क्यों किया अपनी जाति से? ये बात पूछने पर भी उसने नहीं बताई थी, वो चुप हो गया था। babusa के बारे में और बातें बताओ, मैं उसके बारे में जानना चाहती हूँ। बता ही चुका हूँ कि babusa डोबू जाति का सबसे ताकतवर योद्धा है। अपनी जाति से विद्रोह करके कहीं चला गया है। विद्रोह की वजह कोई नहीं जानता। डोबू जाति में ऐसा पहली बार हुआ है कि किसी ने विद्रोह किया हो। डोबू जाति के लोग किस भाषा में बात करते हैं? उनकी अपनी भाषा है, परंतु जो लोग बाहर सामान लेने जाते हैं उन्होंने हमारी भाषा सीख रखी है। जोगाराम ने गिलास खाली करते हुए कहा, खाना निकालो, कुछ खा लें, सुबह फिर सफ़र सफ़र शुरू करना है। तीसरे दिन सुबह के ग्यारह बजे जोगाराम ने अपना घोड़ा रोका तो धरा ने घोड़े की लगाम खींच ली। मौसम बहुत सर्द था, धूप का नामो निशान नहीं था। सर्द हवा चल रही थी, रह रहकर धरा सर्द लहर में से कांप उठती थी। हालांकि सुनीता ने उसे गर्म ऊन का मोटा स्वेटर दिया था, परंतु उसमें भी ठंड लग रही थी। आगे बर्फ के पहाड़ नजर आ रहे थे, जाने को कोई रास्ता नहीं था। जोगाराम घोड़े से नीचे उतरता बोला, घोड़े आगे नहीं जा सकते, हमें यहाँ से पैदल ही चलना होगा। धरा घोड़े से नीचे उतर आई। ढाई दिन से घोड़े पर सवार रहने की वजह से कमर दर्द कर रही थी। उसने सोचा कि अच्छा ही हुआ जो घोड़ों से पीछा छूटा। उसके बाद जोगाराम ने थैले से दो लंबी रस्सी निकाली और घोड़ों के पाँव से बांधकर दूसरा सिरा पेड़ों से बांध दिया कि घोड़े टहल तो सकें परंतु दूर ना जा सकें। वापसी पर घोड़े यहीं रहे। फिर उसने घोड़ों को सामान से निकालकर चने की दाल खिलाई। इस दौरान जोगाराम के चेहरे पर गंभीरता रही। वो रह रहकर निगाह धरा पर मार लेता था, जो कि दुखती कमर को ठीक करने में लगी थी। जानती हो मैं क्या सोच रहा हूँ? जोगाराम बोला। क्या? धरा ने जोगाराम को देखा। वापसी पर तुम मेरे साथ नहीं होगी, जान गंवा चुकी होगी, जोगाराम ने कहा। धरा जोगाराम को देखने लगी। तुम जान को खतरे में डाल रही हो, मत जाओ उधर। अभी भी मैं वापस पैसा वापस करने को तैयार हूँ। तुम मुझे डरा रहे हो मेरी बहन, जोगाराम ने संजीदा स्वर में कहा। मैं सही कह रहा हूँ, वो लोग किसी बाहरी आदमी को ज़िंदा नहीं छोड़ते, देखते ही मार देते हैं। तुम वहम में हो कि उनसे बात कर लोगी। मैं उन्हें समझाकर अपनी दुनिया से जोड़ सकी तो? मुझे तुम्हारी जान की चिंता है, वो लोग तुम्हें मार देंगे, जोगाराम दांत भींच कर बोला। धरा उसे देखते रही, कहा कुछ नहीं। अगर इस पहाड़ के पार जाकर तुमने वापस चलने को कहा तो पैसे वापस नहीं दूंगा। अभी तुम्हारे पास मौका है अपनी जान बचाने का और पैसे वापस लेने का। हम अब डोबू जाति से ज़्यादा दूर नहीं रहे।
आज इस पहाड़ को पार करके दूसरी तरफ पहुंच जाएंगे तो अंधेरा छा जाएगा। कल सुबह दो तीन घंटे आगे बढ़ने के पश्चात हम डोबू जाति के ठिकाने के करीब पहुंच जाएंगे। सिर्फ चौबीस घंटों की बात है और तुम नहीं बचोगी। मैं तो पीछे ही रुक जाऊंगा तुम्हें आगे जाने का रास्ता बताकर। फिर तुम्हारे साथ क्या होगा तुम्हें बता चुका हूँ। भूत की तरह डोबू जाति का यो योद्धा किसी के किसी पेड़ के ऊपर से, पहाड़ के पत्थर के पीछे से, झाड़ियों से, कहीं से भी प्रकट होगा और तुम्हारी गर्दन काट देगा। तुम ठीक से उसका चेहरा भी नहीं देख पाओगी। जोगाराम दांत पीछे कह रहा था। अपनी कही बात का मुझे पूरा यकीन है, तभी तो तुम्हें बार बार समझा रहा हूँ। मैं नहीं चाहता कि तुम मरो। धरा गंभीर निगाहों से जोगाराम के गुस्से से भरे चेहरे को देखने लगी। वहाँ सच में तुम्हारे लिए मौत है। डोबू जाति खतरनाक है। कोई उनकी तरफ जाए ये उन्हें पसंद नहीं। तुम क्यों मरना चाहती हो? मेरे समझाने पर भी तुम्हें समझ नहीं आ रहा। तुम चाहते हो कि डोबू जाति के इतने करीब आकर वापस चली जाऊं? तुम मौत के करीब जा रही हो, बात समझ में नहीं आती क्या? जोगाराम झल्लाया। धरा जोगाराम के चेहरे को देखते हुए गंभीर स्वर में बोली, हम पहाड़ को पार करेंगे जोगाराम, मैं वापस नहीं जाऊंगी। चौथे दिन तेज धूप खिली हुई थी। बर्फ से ढकी पहाड़ की चोटियां धूप से चमक रही थीं। ऐसे में सर्दी से काफ़ी राहत थी। आसमान में पहाड़ों की चोटियों को छूते सफ़ेद बालों के टुकड़े तैर रहे थे। आसमान नीला था, परंतु ठंडी हवा चल रही थी। हर तरफ बर्फ से ढके पहाड़ी पहाड़ नजर आ रहे थे। सब कुछ मिलाकर मौसम खुशमिजाज हो रहा था। दिन के दस बजे थे। जोगाराम और धरा एक गहरे जंगल में आगे बढ़े जा रहे थे। हर तरफ बिखरी बर्फ दिखाई दे रही थी। चार दिन के सफ़र ने उनके चेहरों और शरीर में थकान भर दी थी। इस वक्त उनके पास एक ही बैग था जो कि जोगाराम ने अपनी पीठ पर फंसा रखा था। जोगाराम खुश नहीं था और बार बार दुखी निगाहों से धरा को देख लेता था। कल का सारा दिन तो उस पहाड़ को पार करने में लग गया था। धरा दो बार पहाड़ से फिसली थी, परंतु खैर रही। पहाड़ पर बर्फ़ ही बर्फ़ थी। धरा के लिए बर्फ़ से ढके पहाड़ को पार करना अनोखा अनुभव रहा था। ठीक बात तो ये रही कि वो पहाड़ सीधा नहीं था, ढलान लिए हुए था, इसलिए धरा उस पर चढ़ पाई थी। जोगाराम तो जैसे पहाड़ पर चढ़ने का अभ्यस्त था। घोड़े इतनी सर्दी में खुले में रहेंगे? धरा क्या उठी। तुम्हें घोड़ों की फिक्र नहीं करनी चाहिए, उन्हें सर्दी सहने की आदत है, जोगाराम बोला। कितनी देर का रास्ता है? ज़्यादा देर नहीं बचा, हम आई पहुँचे। आधा का आधा या एक घंटा और। दोनों तेज़ी से पैदल आगे बढ़े जा रहे थे। तुम अब मरने वाली हो, जोगाराम बोला। धरा ने गंभीर निगाहों से जोगाराम को देखा। जब रास्ते में बड़ी बड़ी पहाड़ी चट्टानें आने लगे तो उससे आगे तुम्हें ही जाना होगा, जोगाराम ने पुनः कहा। वो पहाड़ देख रही हो? धरा ने नज़र घुमाकर पेड़ों के बीच में झलकते पहाड़ को देखा। वहीं वो रहते हैं, डोबू जाति के लोग। यहाँ पहाड़ी पहाड़ हैं और आपस में जुड़े हुए हैं। वो खोखले हैं या उन्होंने उसे खोखला कर दिया है। उनकी दुनिया पहाड़ों के भीतर है, परंतु तुम वहाँ तक कभी नहीं पहुँच पाओगी। मेरी बात को तुमने कभी भी गंभीरता से नहीं लिया कि वो लोग तुम्हें मार देंगे। पहरे के तौर पर डोबू जाति के योद्धा पहाड़ों के आसपास बिखरे रहते हैं। पहाड़ों में घिरा ये इलाका इतना गहरा है कि यहाँ ट्रैकिंग करते लोग भी नहीं आते, पर कभी वो भटक कर ज़रूर इधर आ जाते होंगे और मारे जाते हैं। अक्सर खबर आती है कि ट्रैकिंग पर गए लोगों में से कुछ लापता हो गए, उन्हें हेलीकॉप्टर से ढूंढा जा रहा है, परंतु वो कभी नहीं मिलते। धरा बेचैन दिखने लगी। मैंने तुम्हें दस लाख रुपया दिया है, धरा गुस्से से बोली। तभी तो तुम्हें यहाँ तक लाया हूँ, चलते चलते जोगाराम ने कहा। तुम्हें चाहिए कि मेरा साथ दो। साथ दे तो रहा हूँ, तुम मुझे कमज़ोर कर रहे हो ये कहकर कि डोबू जाति मुझे मार देगी।
सच बात सुनने से तुम कमज़ोर हो जाती हो, मुझे नहीं पता था। जोगाराम गंभीर था। मैं बहुत अच्छी तरह जानता हूँ कि मुझे अकेले ही वापस जाना होगा। तब मेरे दिल में यह बात ज़रूर होगी कि तुम्हारे जैसी बेवकूफ़ लड़की मेरी बात नहीं समझ सकी। कितना समझाया था मैंने। पता नहीं तुम कैसी सरकारी नौकरी करती हो। ऐसी नौकरी किस काम की कि तुम्हें जान के जान खतरे में डालनी पड़े, जबकि तुम अकेली हो। किसी को पता भी नहीं चलेगा कि तुम मर गई या फिर कैसे मरी। धरा पाँव पटक कर रुक गई। जोगाराम भी रुका। अब अगर तुम वापस जाना चाहो तो पैसे नहीं मिलेंगे, मैंने कल ही कह दिया था, परंतु तुम अपनी जान बचा सकती। मैं वापस जाने के लिए नहीं रुकी, धरा ने तीखे स्वर में कहा। मुझे मालूम था कि तुम्हें मेरी बात समझ में नहीं आएगी। तुम अपनी ज़ुबान बंद रखो, थोड़ा सा जो रास्ता है वो पूरा कर लो। धरा गुस्से में और परेशान थी। उसके बाद जोगाराम ने कुछ नहीं कहा। जोगाराम खामोशी से धरा से दो तीन कदम आगे चलता रहा। करीब घंटे भर बाद जंगल खत्म होने लगा और वो जगह आ गई जहाँ बड़े बड़े पहाड़ के टुकड़े बिखरे पड़े थे। सामने ही बर्फ से ढका पहाड़ नजर आ रहा था, जो कि काफ़ी बड़ा था और दूर तक जाता दिखाई दे रहा था। उस तक जाने के लिए ऊंचाई से भरा पहाड़ी मैदान नजर आ रहा था, जहाँ टेढ़े पेड़ खड़े दिख रहे थे और करीब आधे घंटे में वो रास्ता तय करके उस बर्फीले पहाड़ तक पहुंचा जा सकता था। जोगाराम वहीं रुक गया। धरा ने जोगाराम को देखा। जोगाराम ने पीठ पर टंगा टांग रखा बैग उतार कर नीचे रख दिया। उसका चेहरा सपाट था। धरा व्याकुल हुई दिखी। तुम ठीक कहते हो, धरा ने सूखे होठों पर जीभ फेर कर कहा। कम से कम मुझे अकेले में ये खतरा नहीं उठाना चाहिए। इस काम में मेरे विभाग के और लोग भी साथ होने चाहिए थे, परंतु वो मेरी वजह से ही मेरे साथ नहीं है। मैंने ही उन्हें कहा कि एक बार मैं डोबू जाति से मिला हूँ फिर उन्हें बुलाऊंगी, पर तुम बार बार ये बात कह रहे हो कि वो मुझे ज़िंदा नहीं छोड़ेंगे, तो अब मेरे दिल में भी डर बैठने लगा है। शुक्र है दस लाख गंवा कर और चार दिन का यह पूरा सफ़र तय करके ही सही, पर तुम्हें मेरी बात समझ में तो आई। कम से कम तुम अपनी कम से कम तुम अपनी बेशकीमती जान बचा सकती हो वापस जाकर, जोगाराम ने फ़ौरन कहा। गलती मत समझो, धरा बोली, मैं वापस जाने को नहीं कह रही। तो जोगाराम ने उसे घूरा, पर मैं अपनी जान इस तरह खतरे में नहीं डालना चाहती। कहना क्या चाहती हो? जोगाराम उलझन में देखा। तुमने बताया था कि पूरे चंद्रमा की रात डोबू जाति वाले पेट के बल लेट जाते हैं और सुबह तक नहीं हिलते। हाँ ये बात तो है, पर तुम मान लो मैं पूरे चंद्रमा की रात का इंतज़ार करती हूँ, कभी तो पूरा चंद्रमा निकलेगा और आसमान साफ होगा, तो तब डोबू जाति वाले पेट के बल लेट जाएंगे। ऐसे में वो मुझे सामने पाएंगे तो क्या उठेंगे? <clears throat> Jogaram के होंठ भिज गए। बताओ क्या वो उठेंगे? मेरी जानकारी के मुताबिक तो पूरे चंद्रमा की रात को वो पेट के बल लेट कर ही बिताते हैं, जोगाराम ने अनमने भाव से कहा। परंतु मैं दावा नहीं कर सकता कि तुम्हें देखकर वो उठेंगे कि नहीं। मतलब कि ये रास्ता मेरे लिए लाभदायक है। जोगाराम धरा को देखने लगा। डोबू जाति वाले मुझे देखते ही मार देंगे, ये तुम कहते हो, क्योंकि पहले वे पहले मैं जिन लोगों को इधर लाया तो उनके साथ ऐसा ही हुआ था, जोगाराम ने बेचैनी से कहा। फिर तो पूरे चंद्रमा वाला मेरा आइडिया ज़्यादा बेहतर है, उसमें बचने के चांस तो हैं, जैसा कि तुम कहते हो कि संभव है।
वो उस रात ना उठें, वैसे ही लेटे रहें। ऐसे में मैं एक निगाह पहाड़ों के भीतर जहाँ वो रहते हैं मार सकती हूँ। मेरे पास कैमरा है, वहाँ की तस्वीरें ले सकती हूँ। इसी से ही मेरा काफ़ी मतलब हल हो जाएगा, जिससे कि उन्हें समझा जा सकेगा। मैं सारी रिपोर्ट चक्रवर्ती साहब को दे दूँ दे दूँगी, उसके बाद वो जो करना चाहें वो कर। तुम पागल हो गई हो। नहीं, धरा ने सिर हिलाया। मैं पागल नहीं हूँ। तुम इतना बड़ा खतरा उठाने को कह रही। जोगाराम, दस लाख खर्च करके चार दिन का दुर्गम सफ़र तय करके मैं खाली खाली वापस जाने से तो रही। जिस काम के लिए आई हूँ उसमें कुछ तो सफल हूँ। वापस जाकर मैं चक्रवर्ती साहब को क्या बताऊंगी कि मैंने विभाग के दस लाख रुपए जोगाराम को दे दिए कि वो अपने बच्चों को पढ़ा सके। जोगाराम के होठ भिज गए। मुझे भी आगे जवाब देना होता है कि दस लाख खर्च करके विभाग को ये फ़ायदा हुआ। डर से मैं भाग नहीं सकती। पहले भी मैंने अंडमान निकोबार में एक द्वीप पर एक खतरनाक जाति का सामना किया था। वहाँ बाद में सब ठीक हो गया और यहाँ भी बाद में सब ठीक हो जाएगा। शुरू शुरू में तो परेशानियाँ आती ही हैं। तुम बेवकूफ़ हो जो ऐसा खतरनाक कदम उठाने की सोच रही हो। डोबू जाति को तुम ठीक से नहीं जानती कि। देखो जोगाराम, धरा गंभीर स्वर में बोली, तुम्हारी बातें सुनकर ही मैंने आगे बढ़ने का विचार छोड़कर पूरी चंद्रमा वाली रात का इंतज़ार करने की सोची है। ऐसा मैंने तभी तय किया है कि मुझे अपनी जान प्यारी है। अगर अजनबी को अपने बीच आया पाकर वो उस रात उठ गए तो तो मैं उनसे बात करूंगी, उन्हें समझाऊंगी कि बाहर दुनिया बहुत बड़ी है, वो भी हमारा हिस्सा बनकर रहें। मैं उन्हें बाहर की दुनिया दिखाऊंगी, सब कुछ देखकर उनके मन ज़रूर बदलेंगे और तुम बहुत बड़ी बेवकूफ़ हो। जोगाराम परेशान हो उठा था। अगर वो लोग उस रात ना उठे तो ये भी अच्छी बात है, मैं वहाँ से बाहर आ, वो तुम्हें छोड़ेंगे नहीं, ढूंढ लेंगे। धरा मुस्कुरा पड़ी, बोली, बस जोगाराम, तुम तो डरे हुए हो हो डोबा जाति से, परंतु मुझे और मत डराओ। हम पूरे चंद्रमा की रात का इंतज़ार करेंगे। मेरी बात मानने में तुम्हें ऐतराज़ तो नहीं होगा ना? जोगाराम होंठ पीछे धरा को देखता रहा। डोबू जाति के पहरे से दूर तुम कोई जगह देख लो जहां हम पूरे चांद की रात के इंतज़ार में वक्त काट सकें। यहाँ गहरे बादल रहते हैं आसमान में, कई बार तो पूरा चांद निकलता होगा पर दिखता नहीं होगा। ऐसे में तुम्हारा इंतज़ार ज़रूरत से ज़्यादा लंबा हो सकता है और हमारे पास इतना ही खाने पीने का सामान है कि तीन दिन निकल सकें। मैं भूखी रह लूँगी, धरा ने गंभीर स्वर में कहा। तुम रह लोगे? जोगाराम ने बेचैन नज़रों से धरा को देखा पर कहा कुछ नहीं।